बल्कम्स विल्कमिंट रहे हैं पार वालुव बैचकं़ में शूट कही पुलमें या पर एक बढ़कर एक बरे बजट के सेट को माना जाए या पर एक नई इंडस्टी में शुरुआत करने की एकसाइमन लेकिन अचानक से ही बॉलिवूद साउट की तरफ चाती भी देखा जा रहा है और साउट की मूवी इंडस्टी भी इसको देखकर काफी, काफी ज्यादा खुश है वैसे तो बॉलिवूद का साउट में चाना, अस्ते और नब्डे के दशक पर शुरू हो चुका था लेकिन सोराली बेंप्रे, शिल्पा शेती, बृती जिल्का, अच्पधया लाई, यारा एडवानी मिध्या बालर और श्रदगपूर जैसे नए आगे बढ़ाया है आने वाले कुछ सावे में हम दो, वॉलिवूद के कई नए और पुराने आफ्टल्स को तीलगू मूवी दास्टी में देखने वाली है हाल अब हट को ही देखेजे न, जरोनी उठता पंचाब और हाईवी जैसी फिल्मों से खुद को पुर्व किया जरल्डी एसस राचा मॉली की मूवी श्रबलार में दिखने वाली है टीम बार नाश रवार्ड वीतने वाली कंगडानी हाली में ज्रेल लीता का किरिदार निभाया था इस लिस्ट में एक नया नाम जुडने वाला है और वो है संजे दर्का जो की यश्ची मूवी केजिए अप्शाप्रचू में विलन का किरिदार में दिखने वाली है जो की मूवी में विलन का किरिदार निभानी के लिए संजे दतने महनत तो बहुत की है और इसकी छलक देखी जा सकती है ले कि अगर तेलकू मूवी इंदास्वी की ओडियन्स को एक वाली वुड आप्टर का इतना बड़ा किरिदार निभाना पसंद नहीं आया तो इस मू दूसरी ओड बॉलवड के आप्टर को कास्ट करने में मूवी गेमेकर्स को बड़ी हुई पाप्डिसिती निल सकती है जो संजेदत को कास्ट करने के लिए एक एहम बच्छा हो सकती है तो क्या लगता है आपको क्या साउध इंजिन डायरेक्ट बॉलवड आप्टर को करना है फिल्म को हिट कराने का तरीका तरीका वलकम तो वॉलिवड स्टूडियो इस अपको एमोशन और ड्रामा सवरूर देखने को मिलेगा और शायद इसलिए ओडियन्स को ऐसे फिल्में देखना भी पसंद है क्या आपको याद है कि लास्ट कौन सी ऐसे फिल्म थी जिस आपने देखा था और आपको फिल्म देखकर रोई थे अगर फिल्म का अक्टर आपको अपने दुख में रुला दे तो इसका मनलिब यह है कि फिल्म पूरा पैसा वसूल है और बॉलिवड का यही मंत्र टॉलिवड भी अब इस्तमाल कर रहा है आज हम बात कर रहे हैं पार्ट का बेसबरी से इतिजार करने हैं एजेटू की हाइप इसनी जादा है कि कुछ सब्सक्राइब पहने तो ओडियंस ने प्रधान मंत्री नरेंट्र मोजी से ओफीशिल वालिटे की दिमांद कर दिए जिल्दन इस फिल्म को रिलीस दिया जाएगा आपको बता दे के दू में हम हीरो के किरदार में यश यानी रॉकी भाई और अधीरा के किरदार में हम संजदत को देखने वाले हैं आपको बता है इस फिल्म का प्लाइमेक्स पुल और हई वोल्टेज एक्शन से और साथी साथ इमोशन से भड़ा होगा जब यश और संजदत ने से बरे आक कि भाई की मौत हो जाएगी काफी बार फिल्म के डाइरिक्टर और मेकर्स और ओडियोंस को इमोशन फील कराने की कोशिश करते हैं और ऐसी ही फिल्म ओडियोंस को भी पसंद आती है इसके एक्जाम्पल है हाली में आई फिल्म शेयर शाह हाला कि ये फिल्म रियल लाइफ स सब्णफर निवाते हैं उबन हो जाती है जिससे काफी सारे लोग के लित एकटिश करते हैं और जब इस फिल्म के एंडिकल में गाना बचता है मन भरया तो लोग इससे और भी जादा connected हो जाते हैं और emotional हो जाते हैं बैग्रोंग में गाना मन भर्या इस फिल्म के emotion को और बढ़ा देते हैं और शायद climate से audience का भी दिल भराया और इस फिल्म को super duper hit करार कर दिया गया यही लिए इससे पहले भी काफी बाद फिल्म में hero की moth को emotion high करने के लिए लिखा जाता है और इसके लोगों को लग रहे है कि क्या Rocky भाई के किरदान को भी मार दिया जाएगा लोगों को emotionally connected feel कराने के लिए और उनके आँखों में आसू लाने के लिए सबसे नए और modern विरिम क्या KGF 2 के बाद Rocky ठोड़ देंगे कुण अगरती Hello and welcome to Wally Dad Studios KGF chapter 2 वही से शुरू होगा जहां KGF chapter 1 खर्भी हुआ था पहने पार्ट में यश रॉकी कुलार सोने की फीर में स्ट्रबल करने ही लोगों के मस्था बन्ती है इस फिल्म में रॉकी को लोगों के लिए लटे में देखा जाएगा और फिल्म के एंड में क्लाइटस में अधीरा जो संजय देख किरदार में भारे हैं उसका सामना होने वाला है रॉकी से आम तोर पर फिल्मों में विलन को हीरो से जादा खर्दरेनाग और बैड़एश लिखाया जाता है और वही चीज केजिए 2 में भी होने वाली है केजिए 2 में संजय के लुक को काफी पसंद किया जा रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि उनके लुक को खोंकार के साथ साथ एक modern जलक भी दिया गया है और क्योंकि लुक को काफी कूल माना जा रहा है उनकी किरदार को भी काफी कूल माना जा रहा है लोगों द्वारा ऐसा इसलिए भी क्योंकि ऐसा पहली बार होगा कि किसी विलिन को एक special stylist hair style साथी साथ एक खुई tattoo के साथ दिखाये जाने वाला है ऐसा पहली बार होगा जो एक विलिन की पहचान tattoo से होगी पर अधीरा के जीवन में tattoo का importance कुछ अलग है और important है क्योंकि अधीरा अपने बाड़ी पर इन tattoo के जर्यें कुछ code words लिखते में नजर आएगा आज भी संचोदर जब स्क्रीम बराते हैं तो भी fitness से सभी को चौका देते हैं कई प्रजारा हमने वास्तव आगी पर खलनायक और संचो बायोस्तिक में भी बेखना है तो यह तरशाता है कि संचोदर मतलब 8apps वाला सूपर चार आपको बता दें संचोदर का किरदार अधीरा गरूर और विराट के चार्चा सूरेवर्धन का भाई है वो सूरेवर्धन का सक्सेशन बरना चाहता था पर इसके लिए गरूर के साइड से हान नहीं थी उसने अपने भाई से वादा किया था कि वो गरूर के जिंदा रहने तक नराची पर हमला नहीं करेगा अधीरा के एजेफ 2 में धमाल मचाने और रॉकी के किरदार को रोखने के लिए बिलकुल दयार है और हम भी उतने ही जादा इस फिल्म को देखने के लिए रॉकी की मदद और सरकार की छेटमानी पे रॉकी फिल्म के खतरनाग विलेन अधीरा को थोखा देगा एजिए जुके फिल्म के एंड की बात करें तो रॉकी का किरदार मरेगा नहीं कि फिल्म को अपनी सारी पुरानी आदत में ठोड़ देगा और साथी साथ जो भी घुल्दागर्दी वो किया करता था वो सब भी छोड़ देगा और अब तर जिवन एप नहीं शीरे से शांती पूर्वक फिर से तार्ट करेगा फिल्म में रॉकी का मकसद है कि वो सिस्टम में एक चेंज ला पाए और साथी साथ लोगों की मदद करवाए तो सबसे जादा माईने रखता है कि रॉकी का कंट्रिडूशन दुनिया को कैसे एफेक्ट करता है और क्या मेसल करता है अभी मसाला फिल्में इसी बेसिक टॉट पर काम करती है आपको क्या लगता है क्या हो सकती है केजिएफ 2 की एंडिंग हमें इक टमेंट बॉक्स में ज़रूर पता है अब इसी के साथ मैं प्राची आपसे लेती हूँ इसाद केजिएफ से क्या नहीं पहचान मिली यश्टो क्यों नोशेव नवेंबर को जोड़ा गया था केजिएफ से किस लुक को बढ़ावा मिला केजिएफ से जी हां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉलिक्राब्द स्टुडियोस की इस नई पेशकश में हीरो, विलन, क्लैमर और पूरी क्रू की मेहनत से बनती है एक फिल्म लेकिन उस फिल्म में सबसे ज्यादा ध्यान से देखा जाता है हीरो और विलन का गैट अप कि कैसे वो तैयार हुए और कैसे उन्होंने लुक की चाप लोगं पर और खुद की लाइफ पर भी छोड़ी है ऐसी ही फिल्म थी KGF CHAPTER 1 KGF CHAPTER 2 के विलन संजदत के लुक पर सबने बात लेकिन KGF CHAPTER 2 और KGF की हीरो की बात करना सब भूल गए जबकि यश की लाइफ पर रॉकी ने गहरी छाप छोड़ी थी वो इसलिए जब रॉकी की एंट्री के जीएक में हुई उससे पहले रॉकी का नाम सिर्फ यश था उनकी पहचान उनके नाम से होती जो नाम था यश लेकिन जैसे ही यश रॉ रॉकी के किरदार में कुछ अच्छी आदत ने डाली गई जिससे वो एक अच्छे गैंक्स्टर लगें फिर केजीएफ रिलीज हुई केजीएफ में रॉकी के लुक को काफी पसंद किया गया उसे नो शेव नवेंबर लुक से भी चोड़ा गया क्योंकि रॉकी की मा को कैं जिसमें कोई भी अपनी ग्रूमिंग पर होने वाले खर्ची को कैंसर पेशेंट को डोनेट कर देता है और खुद की ग्रूमिंग पर नहीं करता यही करतिक कुछ टाइम पहले यस्ट भी सोशल मीडिया पर नजर आये थे उसी के साथ बॉलीवुड में भी लंबे बाल बड लोग उनकी रिल आइडेंटिटी रौकी भाई के रूप में ज्यादा पसंद करते हैं रौकी के फैंस ने उनके हेर स्टाइल को कॉपी किया लेकिन उनका हेर स्टाइल लुक वाकई अच्छा था जिसकी वज़े से ही उसे खुद यश ने भी रियल लाइफ में मेंटेन करक है आज भी जब हम यश को देखते हैं तो वो सोशल मीडिया पर अपने लंबे बाल और नाइसली मेंटेन बियर्ड को दिखाते नजर आते हैं और अब के जिए टू में भी वह इसी लुक में नजर आएंगे साथ ही बता दें इस लुक के पीछे सबसे बड़ा हाथ यश और एक बार फिर यश इसी रॉकी लुक को के जिएफटू में साथ लेकर आएंगे जिसमें उनके साथ श्रीडनेदी शेटी संजय दर्थ रवीना टंडर नजर आएंगी किस के लिए देंगी श्रीड़ी शेटी रॉकी भाई को धोका क्या इनायत खलील मिलाएगा रॉकी स्टूडियोज जहां आपको मिलता है बॉलिवुड की तमाम इंट्रस्टिंग खबरे वह भी मेरे आनी शुती के सार्ट के कई सारे किरदारों के बीच आपस में ख्या कनेक्शन है किया आप लोगों ने इस बात का अंदाजा लगाया रमेका सेन का किरदार ने भारही रव कि मौत की खबर रमेका सेन तक भी जाती है जिससे साहफ नजर आता है कि केजीच की जानकारी उससे भी कहीं ना कहीं थी और ये जानकारी उस-तक- सिर्फ अधीरही पहुचा सकता है क्यूंकि बाकि जितने भिकरेक्टर जो की केजीर से जुड़े हुएoya सब के सब रमिका के खिलाफ ही नजर आए है रोकी भाई भी जिस पर अंदा भरोसा कर सकते हैं वो है उनका चूला रीना यानि की श्रिदी शेटी लेकिन अगर ऐसे में सिर्फ इकलोता ऐसा इंसान जिस पर वो भरोसा कर रहे हैं वो भी उन्हें धोका दे दे तो कैसा लगेगा श्रिदी शेटी जहां रोकी भाई का कदम कदम पर साथ निभाती हुई दिखाई देगी वहीं हर कदमों के पीछे वो रोकी के लिए जाल बुनती जाएंगी जिसका खुलासा फिल्म के क्लाइमाक्स पर होगा पोस्टर में जिस तरह का श्रिदी शेटी का लुक नजर आ रहा है उसे ये एक ऐसा मोमेंट दिखाई दे रहा है जहां वो गेट खोल कर पल की मिछा कर किसी का स्वागत कर रही है लेकिन वहां केचेफ में गरुडा को मारने में काफी लंबे समय का वक्त लग गया था शायद अब तक श्रिदी शेटी को कोई और मिल गया होगा जिसने रौकी की कमी उनकी जिन्दगी में पूरी कर दी लेकिन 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 अभी एक और इंसान बागी है जिस पर रौकी भाई भरोसा कर सकते हैं वो एकलोता ऐसा इंसान है जिससे पता है कि रौकी भाई को हराना कितना ज्यादा मुश्किल है और वो है दुबाई का शेक इनायत खलील, जो इनायत खलील मुंबई में सिर्फ रौकी भाई के होने से अपनी ड्रग सप्लाइन नहीं कर पाता था, वो पूरी KGF को रौकी के होते हुए कैसे हड़ाप सकता है? दोस्तों, किसी बड़ी स्टार से यह उमीत कैसे की जा सकती है कि वो इतनी बड़ी गल्ती कर जाया? बिना स्क्रिप्ट पढ़े, बिना इकी फिल्म देखे, इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया? जी हाँ, ऐसे ही कलती हुई है कि H.E.F.2 से सुल्ख्यों में आई रवीना तर्निक से, जो काफी जिनों से बॉलिवूद में नजर बन थी, जिनों ने काफी वक्स से कोई फिल्म नहीं की थी, लेकिन अब वो फिल्म कर रही है और फिल्म में चानी को भी तयार है, वो भी द नुसरे पार्ट का बेस सब्रे से इंतजार करने लगे थे, डाइरेकर प्रशांत निल की इस फिल्म में इस बार बॉलिवन आक्टर्स रवीना रंणन और संचेंडन देखने को मिलेंगे, हाली में रवीना ने इस फिल्म में अपने करिडार पर बात की, इसके साथ ही उन्ह पर बिना केजएप का पार्ट वन देखे ही फिल्म के लिए हामिबर दी लेकिन फिर जब मैंने पार्ट वन देखा तो मेरे तो होश ही उडगे, मेरे ये न्यू एज सिनेवा अप्रॉच था, हाला कि ये भी मेरे लिए जरूरी होता है कि पहले पार्ट से दूसरे पार्ट म स्टोरी लाइन की इस तरह से दर्शकों को प्रखावित करती है, और फिर मेरा रोल काफी दिल्चस्ट होने वारा था, तो मैं इसके लिए कैसे मना करती है, रवीना आगे कहती है कि प्रशान नील का काम शांदार है, मुझे लगता है कि उनका काम ही उन्हें स्पैशिल बना क्योंकि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि उनके निमाग में कब क्या आइगया आ जाए, असल लिए में वह काफी शान किसम के व्यक्ती है, लेकिन उनकी फिल्म में इसके एकदम ऑपसित है, दोस्तों, केचियाप चाप्र 2 का पहला तीजर आज जन्वरी को रिलीज हुआ इसे बेच इस फिल्म से कितने पोस्टर और कितने गाने सामने आता है, इसका फैन्स को बेस सब्री सेंग ज़ार है, तो इस फिल्म के लिए आपकी एकसाइपने लेवल कहा पर है, प्लीज हमें गमें बॉन बॉक्स को बताईए, बॉलिवुड फिल्म में कुछ चीजों के लिए खास जाने जाती हैं, और इन में से कुछ चीज़ें हैं, बॉलिवुड के गाने और बॉलिवुड का बड़ा बजट, बॉलिवुड फिल्मों से बड़े बजट फिल्मों को दुनिया भर में जाना जाता है, बॉलिवुड फिल्मों के बजट पर बनाई जाती है, औ और वो है कि आजकल साउथ इंडियन फिल्म में भी बॉलिवुड फिल्मों की तरह एक बड़े बजट पर बनाई जा रही है। साउथ फिल्म एक्टर प्रभास, अलू अर्जुन, राम चन्न और जूनियर एंटियाज समेट कई बड़े सितारे अपनी दमदार फिल्मों को लेकर सिल्वर स्टेन पहुचने वाले हैं। दिल्चस्प बात ये है कि इन सभी सितारों की ये अपकमिंग फिल्म मेगा बजट फिल्मे हैं, जिस पर पुरी दुनिया की निगाहें लगी हैं। बजट के मामले में ये सभी फिल्में बॉलिवुड को भी हिला देने वाली हैं। दक्चन भारत में आई साउथ फिल्मों को देश भर में पॉपुलारिटी के नई स्टैनर्ड सेट पर पहुचा दिया है। उनी में से एक थी केजी अपुलारिटी के लिए एक बड़ी बात ये है कि इस फिल्म को हिंदी ओडियंस के बीच खूब प्यार मिला। और उसी का नतीजा है कि अब इसके सीक्वल केजी चेप्टर 2 का बेसबरी से इंतिजार किया जा रहा है। अगर देश में करोना वाइरस की स्थितीन इतनी बूरी नहीं होती तो केजी चेप्टर 2 को पहली ही रिलीज किया जा चुका होता। और ये फिल्म 16 जुलाई को सिनिमा घर में रिलीज हो चुकी होती। फिल्म इस दिन तो रिलीज नहीं हो सकी मगर अब ये फिल्म 14 एप्रिंग 2022 को रिलीज होने वाली है। आपको बता दें कि इस फिल्म को 100 करोर के बड़े बजट पर बनाया जा रहा है। अब इस फिल्म के लिए एक बड़ी मुसीबत भी आने वाली है। आज कर्थ रिएटर में फिल्म में कम कमाई कर रही है। और इस फिल्म के इतने बड़े बजट पर बढने की वज़ा से अब फिल्म के मेकर्स को ये डर सता रहा है कि कहीं इस फिल्म के मेकर्स को 100 करोर का लॉस ना हो जाए आपको बता देंगी परहान अक्तर और रितेश सिद्वानी की कमपनी एक्सल एंटर्टेंमेंट ने साउट के सुपरस्टार यश की फिल्म में केजी अफ चैप्टर टू की हिंदी राइट्स 90 करोर रुपे में खरीदे हैं 2018 में रितेश सिद्वानी और परहान अक्तर की एक्सल एंटर्टेंमेंट ने केजी चैप्टर वन फिल्म के राइट्स को भी खरीदे थे तब सभी को लगा था कि वे इस फिल्म में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं अब इसी के साथ मैं सुम्बिका लेती हूँ आपसे इजाज़त तब तक करी हमारी वीडियो को लाइक कमेंट अब से 2022 के शुरुआत में कौनसी बड़ी फिल्मों का क्लाश होने वाला है अब देखें पॉलिग्राफ स्टीडियो मैं उन्जोनी कज्यार दोसों करोना काल के लंबे इंतजार के बाद एक बार फिर से सिनेबागर खुले है और फिल्म में रिलीज हो रही है और रिलीज डेट अनांस हो रही लगातार आने वाली फिल्मों के हाल ही में लाल सिंग चड़ा की भी नई रिलीज डेट सामने आई है जो कि 14 अपरेल को यश की फिल्म के जिएफ चैप्टर 2 के साथ रिलीज हो रही है इनके अलावा भी कई Most Awaited फिल्म है ऐसी है जिनका Box Office Collection में क्लैश देखने को मिल सकता है फिल्हाल की EGF Chapter 2 जो की Most Awaited फिल्म है अगर लाल सिंग चड़ा से टकरा दी है तो एक अलगी चीज देखने को मिलेगी क्योंकि सालों पहले आपको याद हो जब 2018 में के EGF Chapter 1 रिलीज होई थी उसके साथ खान की ही फिल्म रिलीज हुई यानि कि शारुखान की Zero और उसको एहरा दिया था एक बार फिर से खान के साथ ही टकरा रही है इस बार हामिर खान सामने होंगे तो देखना होगा अगर दोनों पर क्राइश होगा तो कौन आगे लिख लेगा आप बताईए का कौन आगे निकल सकता है फिल्हाल हम आपको बताते हैं और कौन-कौन से फिल्म में टकरा रही है साल की शुरुआद में एस इसरा जा मॉली की पैन इंडिया फिर्म ट्रिपल आर भी रिलीज होने जा रही है जिसमें आलिया भात राम चरन जुनिय एंटिया नजर आएंगे फिल्म साथ फरवरी को रिलीज होगी जिसके अगले हफते 14 जनवरी को प्रभास और पूचा हेगरे की फिल्म रिलीज होने बाली है और महसाथ दिनों का गैप है इसे दोनों फिल्मों की करमाई पर असल पर सकता है इसके बाद नमर आएगा अक्षे कुमार और जॉन अब्रा बने अटाक उसके तीन दिन बार रिलीज होगे सोची कितना फरक पढ़ने वाला है दोनों फिल्मों को फिर आएगा बधाई दो और बिफोर यू दाए का फ्लैस चार फरिवें को एक साथ राजकुमार राव भूमी पेढ़ने करकी बधाई दो उनीच राज रश्रमा काव अच्बाद बैज और फरवरी को रिलीज होने वाली है यानिकिं क्योंनों ही फिल्म के बीच था हमें देखन को मिल सकती है लिए फिर तैञ कवाने के बिचए लगी पार अभुमार की बच्टे का पार यह चार मार्श को रिलीज होगी गोभू मार्श य दो और इसके बाद आपको बता दे अनेक रिलीज होगी बुलबलया 2 रिलीज होगी 25 मार्च को 31 मार्च को आनी है आईश्वान खुराना की अनेक यानि कि इनका भी बॉक्स ओफिस क्लैश देखने को मिलेगा फिर आएगा हमारे लाज सिंग चद्धा और के जिप चैप्टर 2 का क्लैश मतलब की आने वाले 2022 में शुरुवाती महीनों में यह सब आपको देखने को मिलेगा आपको क्या लगता है यह फिल्म में ठकराएगी कौन-कौन आगे जाएगी नीचे कॉमें सेक्शन में बताइएगा और इसी तरह के दूसरे अपडेश के लिए कियेगा हमारी चैनल बॉलीग्राइब स्टुडियोज को लेकर आई हुआ आग के लिए गर्बागरम बॉलीवड नीचे दोस्तों किसी बड़ी स्टार से यह उमित कैसे की जा सकती है कि वो इतनी बड़ी गल्ती कर जा है बिना स्क्रिप्ट पढ़े बिना इंके फिल्म देखे इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया जी हा ऐसे ही गल है वो भी बिना किसी की फिल्म के स्क्रिप्ट पर है आपको बताते की फिल्म के ची एस शैप्टर टू की बाते तभी से हो रही है जब से इसका पार्ट वार्ड रिलीज होकर हिट हुआ है फैंस इसके दूसरे पार्ट का बेस अबरे से इंचिसार करने लगे थे डायरेकर क्रु나म की इस फिल्म में इस बार बॉलिवन आक्टरस रवीना रंण और संचसर लंड देखन को मिलेगी। हाल unified ने इस फिल्म में अपने केडार पर बात की साथ ही इससा सी उन्होंने बताया हिब की फिल्म के लिए और थे विना पार्ट वान देखें क्या से स्क्रिप्त क लेकिन फिर जब मैंने पार्ट वॉल देखा तो मेरे तो भोश ही उड़ गया, मेरे लिए ये न्यू एज सिनेवा अप्रॉच था, हाला कि ये भी मेरे लिए ज़रूरी होता है कि पहले पार्ट से दूसरे पार्ट में स्टोरी लाइन की सतरे से दर्शकों को प्रधावित करती है। और फिर मेरा रोल काफी दिल्चस्त होने वारा था, तो मैं इसके लिए कैसे मना करती है। रवीना आगे कहती है कि प्रशान दिल का काम शांदार है। मुझे लगता है कि उनका काम ही उन्हें स्पेशल बनाता है। क्योंकि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि उनके दिमाग में कम क्या आईगया आ जाए। असलिया में वह काफी शान किस्म के व्यक्ति है। लेकिन उनकी फिल्म में इसके एकदम आपजेश्टू का पहला टीजर आज जन्वरी को रिलीज हुआ था। जिसने अब तक लगभग 250 मिलन व्यूद यूट्यूब पर क्रॉस कर लिये। अब तो इसके ट्रेनर का इंतजार है क्योंकि फिल्म को रिलीज होने में भी भी कुछ महीने पाकी है। जो इंतजार 14 अपरे 2022 को जाकर खत्म होगा जी हा। इसे बेच इस फिल्म से कितने मोस्टर और कितने गाने सामने आता है। इसका फैन्स को बेस अपरी सेंव पिजार है। तो इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटनेंस लेवल कहा पर है। प्लीज हमें कमें बोक्स में बताइए। बॉलीवुड फिल्म में कुछ चीजों के लिए खास जाने जाती हैं। और इन में से कुछ चीज़ें हैं बॉलीवुड के गाने और बॉलीवुड का बड़ा बजट। बॉलीवुड फिल्मों से बड़े बजट फिल्मों को दुनिया भर में जाना जाता है। बॉलिवुड फिल्मों करोडों के बजट पर बनाई जाती है और इसलिए इन फिल्मों की कमाई भी करोडों में होती है बॉलिवुड की फिल्मों ने ही 100 करोड और 200 करोड कलब का निर्मान किया है लेकिन कुछ समय पहले एक नई चीज देखी गई है और वो है कि आजकल साउथ इंडियन फिल्म में भी बॉलिवुट फिल्मों की तरह एक बड़े बजट पर बनाई जा रही है साउथ फिल्म एक्टर प्रभास, अलू अर्जुट, रामचन और जूनियर एंटियास समेथ कई बड़े सितारे अपनी दमदार फिल्मों को लेकर सिल्वर स्क्रीन पहुचने वाले हैं दिल्चस्प बात ये है कि इन सभी सितारों की अपकमिंग फिल्म मेगा बजट फिल्मे हैं जिस पर पुरी दुनिया की निगाहें लगी हैं बजट के मामले में ये सभी फिल्में बॉलिवुट को भी हिला देने वाली हैं दक्चन भारत में आई साउथ फिल्मों को देश भर में पॉपुलारिटी के नए स्टानर्ड सेट पर पहुचा दिया है उन्ही में से एक थी केजिएफ इस कर्नट फिल्म की पॉपुलारिटी के लिए एक बड़ी बात ये है कि इस फिल्म को हिंदी ओडियंस के बीच खूब प्यार मिला और उसी का नतीज़ा है कि अब इसके सीक्वल केजिफ चेप्टर 2 का बेसबरी से इतिजार किया जा रहा है अगर देश में करोना वाइरस की स्थितीन इतनी बूरी नहीं होती तो केजिफ चेप्टर 2 को पहली ही रिलीज किया जा चुका होता और ये फिल्म 16 जुलाई को सिनिमा घर में रिलीज हो चुकी होती फिल्म इस दिन तो रिलीज नहीं हो सकी मगर अब ये फिल्म 14 एप्रिल 2022 को रिलीज होने वाली है आपको बता दें कि इस फिल्म को 100 करोर के बड़े बज़ट पर बनाया जा रहा है अब इस फिल्म के लिए एक बड़ी मुसीबत भी आने वाली है आज कर्थ रियेटर में फिल्म में कम कमाई कर रही है और इस फिल्म के इतने बड़े बज़ट पर बनने की वज़़ा से अब फिल्म के मेकर्स को ये डर सता रहा है कि कहीं इस फिल्म के मेकर्स को 100 करोर का लॉस ना हो जाए आपको बता देंगी परहान अक्तर और रितेश सिद्वानी की कमपनी एक्सल एंटर्टेंमेंट ने साउट के सुपरस्टार यश की फिल्म में केजी अफ चैप्टर टू की हिंदी राइट्स 90 करोर रुपे में खरीदे हैं 2018 में रितेश सिद्वानी और फरहान अक्तर की एक्सल एंटर्टेंमेंट ने केजी चैप्टर वन फिल्म के राइट्स को भी खरीदे थे तब सभी को लगा था कि वे इस फिल्म में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं इस फिल्म में तब इन दोनों ने जितना पैसा लगाया था उसका 35 गुना कमाया था और देखने वाली बात ये होगी कि क्या इस फिल्म के सीक्वल से होगा फरहान को इतना फाइदा जितना पहरी फिल्म से हुआ था अब इसी के साथ मैं सुंबिका लेती हूँ आपसे इजाजत तब तक कि हमारी वीडियो को लाइक कमेंट इनके अलावा भी कई मोस्त अवेडिव फिल्में इसी है जिनका बॉक्स ओफिस क्लेक्शन में क्लैश देखने को मिल सकता है फिल्हाल की एजी अप चैप्टर 2 जो कि मोस्त अवेडिव फिल्म है अगर लाज सिंग चद्दा से तक्रा तो एक अलगी चीज देखने को तो देखना होगा अगर दोनों को पर क्राश होगा तो कौन आगे लिख लेगा आप बताइए को कौन आगे निकल सकता है फिल्हाल हम आपको बताते हैं और कौन-कौन से फिल्में टकराए रही है साल की शुरुआद में इस इस राजा मौली की पैन इलिया फिल्म त्रिपल अक्षे कुमार और जॉन अब्राम की फिल्मों का प्रितुरा जाने वाली है और अटैक जो कि जॉन की है जनवरी में टकराएगी चंदर प्रकास दुवेदी के निर्देशन में बनी प्रितुराज 21 जनवरी को रिलीज होगी जबकि लक्षा राज आनन के निर्देशन में अटैक उसके तीन दिन बार रिलीज होगे सोची तितना फरक पढ़ने वाला है दोनों फिल्मों को फिर आएगा बधाई दो और बिफोर यू डाय का फ्लैस चार फरिवें को एक साथ राजकुमार राव भूमी पेनने करकी डढ़ाई दो उनीच राज रशर्मा काव्या दोनों ही तकर आएंगी देखनाओं को कौन आगे निकलेगी उसके बाद नमबर आएगा संजे लीला भंसाली की मोस अवेटिद फिल्म गंगुभाई काथिया बारी जोगी 6 जनवरी की बजाए 18 फरवरी को रिलीज होने वाली है यानि कि दोनों ही फिल्मों की बीच पार् पांडे ओ शेंघा ? अक्षेकुमार की बच्चन-पांडे और अंबीर कपूर की शचेरा फरवरी में दों हक्ते के अंतराद में रिजेएख の रिलीजो शम्षेर 18 मार्च को रिलीज होगी दोनों ही फिल्में टकराएंगी फिर आएगा बूल बूलया 2 और अनेक का नमबर कार्टेकारें कियारा द्वानी और तब्वू स्टारर होरर कॉमेडी बूल बूलया 2 और इसके बाद आपको बता दे अनेक रिलीज होगी बूल बूलया 2 रिलीज होगी 25 मार्च को 31 मार्च को आनी है आईश्वान खुराना की अनेक इनका भी बॉक्स ओफिस क्लैश देखने को मिलेगा फिर आएगा हमारे लाज सिंग चद्धा और केजिएप चैप्टर 2 का क्लैश मतलब की आने वाले 2022 में शुरुआती महीनों में यह सब आपको आपके संजय डग की खुशी के पीछे क्या है राज और किसका होगा केजिएफ पर पूरा पूरा राच नमस्कार सच्ट्यकाल आदाब अहे दिल से स्वागत आपका वापिस से आपके अपने यूट्यूब चैनल वॉले प्राच स्टूडियोज के एक फ्रेश निव वीडियो में और मैं हूँ आपकी पुरानी होसर दोस्ट शुती आज हम बात करेंगे Most Thrilling Film of 2019 जुसके ट्रेलर नहीं सभी के रॉंग्टे खड़े कर दिये थे कननट बेस्ट इस टॉले वुड मूवी के हर एक सीन में क्लाइमेक्स और पूरी मूवी में भर भर कर आक्शन ट्रिल एज किया गया था ताकि दर्शोकों का ध्यान एक बार के लिए भी इस मूवी से ना हटे तो आप समझी गए होंगे कि हम किस मूवी की बात कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं KGF की रौकी भाई के मुंबई का राजा बनने की जुनूर ने उनको KGF तक का सर्ताज बना दिया था और जैसा कि हम सबने पहले पार्ट में देखा भी था लेकिन पार्ट वन की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि रौकी के खिलाष प्राइम मेनिस्टर डेथ वरन जारी करती है और उनकी सरकार इतिहास की पन्नों से भी उसका नाम औwn निशान मिताने में जी तोड महनत करती है आखिर क्यों पिक्चर में दिखाया जाता है कि रौकी बुरे लोगों के लिए दानव और भले लोगों के लिए भगवान है तो आखिर किस वज़े से ये death warrant को जारी किया गया इसी का जवाब देने के लिए निर्माताओं ने इस मूवी का chapter 2 तयार किया है और इस मूवी के पहले chapter ने कई ऐसी सवाल खड़े किये हैं जिसके जवाब को जानने के लिए दर्शकों का उतसा नहीं थम रहा है chapter 1 की starting में दुबई के drug smuggler इनायत खलील के बारे में बताया गया है जिसकी पहचान किसी को नहीं थी और अनुमान लगाया जा रहा था कि ये रोल शायद संजयदत को मिलेगा लेकिन एक press conference के दौराँ फिल्म डिरेक्टर ने इस बात को साफ किया कि इनायत खलील का रोल किसी ऐसी को दिया जाएगा जो पूरी तरीके से unknown हो ताकि audience उसे accept करे एक character के तौर पर chapter 2 के teaser में भी इनायत खलील की कोई जानकारी या जलक नहीं दी गई है teaser को कनड या हिंदी जैसी regional भाशाओं में रिलीज ना करके dialogues के साथ English में रिलीज किया गया है पूरी फिल्म में ये दिखाया जाता है कि अधिरा मारा जा चुका है और पूरा समराज्य सूरे वर्धन के बेटे गरुडा के नाम पर है फिल्म में अधिरा के रोल के लिए चुना गया है संजय दत को जिनोंने इस रोल के साथ पूरी तरह से इनसाफ किया है उनका अधिरा लोगों को काफी पसंद आ रहा है संजय दत ने खुद ये स्टेटमेंट दिया है कि वो इस कारेक्टर से काफी ज्यादा खुश है बहुत टाइम बाद जाकर उन्हें ऐसा इंटेंस नेगेटिव रोल मिला है संजय दत ने 2019 में आई फिल्म पानी पत में एहमद शाह अबदिली का कारेक्टर प्ले किया था मुवी दो फिर फ्लॉब गई थी मगर संजय दत के फर्स्ट लुक से लेकर फिल्म में उनका नेगेटिव कारेक्टर को खूब सराहा गया था और इससे पहले 2012 में उन्होंने आई फिल्म अगनी पत में कांचा चीना का रोल प्ले किया था जो काफी ज्यादा पसंद किया गया था दर्शकों की ओर संजय दत काफी टाइम से ऐसे रोल की तलाश में थे और अब KGF 2 में उनका विलिन का अफ़तार देखने में कितने दिल्शस्प होता है वो तो फिल्म रिलीज के बाद ही सामने आएगा गरुडा की मौत के बाद अधरा खलील कहानी में वापस आते हैं वहीं दूसरी और सट्टा में एक नया चैरा सामने आता है एक तरफ जहां KGF के समराजे को हड़पने के लिए दावेदार एक के बाद एक बढ़ते जाते हैं वहीं उस समराजे को कुई तरह से खत्म करने की फिरात में सरकार में तक्त पलट जारी है काफी ज्यादा दिल्शस्प और नेक्स लेवल ठ्रिल होगा ये देखने में कि आखिर किसके हाथ ये समराजे लगेगा या फिर इस समराजे का पूरी तरीके से खात्मा हो जाता है KGF में सबसे ज्यादा ताक्रितवर अभी तक सिर्फ रौकी को ही दिखाया गया है तो साफ है कि उसके अलावा किसी और को समराज मिलना तो पॉसिबल नहीं है मगर एंडिंग में प्राइम मिनिस्टर के डेथ वारिंट जारी करने से अनुमान लगाया जा सकता है कि KGF को खत्म कर दिया जाएगा क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जहां उसे राक्षस कहती है वहीं अधिरा और खलील की पावर का अंदाजा किसी को नहीं है हो सकता है कि रौकी अधिरा और दुबाई के ड्रग समगलर खलील को मार कर इंटरनाशनल पावर जिला दे जिस वज़े से रौकी के खिलाफ इतना बड़ा कदम उठाया जा रहा है बहुत सारे अनुमान है और उससे भी ज्यादा सवाल देखते हैं कि अंत में क्या सही साबित होता है आखिर क्यों टल गई एक बार फिर KGF2 की रिलीस टेर क्या सब धंदों को हुआ करोना वाइरस से नुपसान KGF2 के बाद कौन सी फिल्म की तैयारी में है प्रशान्त नील तो हाई गाईस में हुश्पिया अरोरा आपकी आज की होस्ट अब सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बॉलीग्राद स्चुडियोस में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब करोना वाइरस और लॉकडाउन ने तो सब के धंदों को चौपट कर दिया है इस चपेट में सिर्फ आम इंसान ही नहीं बलकी आक्टर और अक्टरस भी आए हैं आपको बताना दे की साउट सूपरस्टार यश की अपकमिंग फिल्म केजी एफ चैप्टर टू की रिलीस डेट भी करोना की भेट चड़ चुकी है ये फिल्म पहले 16 जुलाई को सिल्वे स्क्रीन पर पहुंचने वाली थी मगर अब कयास है कि इस तारीक पे मेकर्स इसे रिलीस नहीं कर पाएंगे इसकी वज़ा देश में कोरोना की दूसरी लहर के चलते दोबारा बिगड़े हालात है ऐसे में मेकर्स नहीं चाहते हैं कि फिल्म को किसी भी दरहा का नुकसान झेलना पड़े फिल्म निर्माता और निर्देशक इसकी रिलीस के लिए सभी वक्त की तलाश कर रहे है सामने आ रहे ही तासा खबरों की माने तो हो सकता है कि केजी एफ टू को निर्माता निर्देशक इस साल रिलीस ही ना करे कहा जा रहा है कि मेकर्स चाहते हैं कि ये फिल्म थियेटर उसी वक्त बहुंचे जब करोना के मामले खतम हो चुके हो और थियेटर्स पूरी शमता यानी सौव पीजदी ओक्यूपेंसी के साथ खुले तो ऐसे में केजी एफ टू स्टार यश की इस फिल्म के लिए इंतजार में बैठे तर्शकों को अभी फिल्म की रिलीस के लिए काफी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है आपको बता दे की कनड़ा सूपरस्टार यश की इस फिल्म को निर्देशक प्रशांत नील ये बनाया है फिल्म में यश के ऑपोसित लीड रोल में श्टी ने दी शटी नजर आने वाली है इसके अलावा अक्ट्रिस रवीना टंडन और संजे दन भी फिल्म में एहम किर्दारों में दिखेंगे इस फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और करीब-करीब बन कर तयार ही है फिल्म के पोस्ट प्रडक्शन वर्ट को निपटा कर निर्देशक प्रशांथ नीज अपनी अगली फिल्म की तयारी में चुट गए है के जीएफटू के बाद प्रशांथ नीज प्रभास टारर फिल्म सलार के साथ सिल्व स्क्रीन पर पहुँचेगे इस फिल्म का दमदार फिर्स्ट लुक पोस्टर पहले ही रिलीस हो चुका है जिसे दर्शकों से भारी रिस्पॉंस मिला है फिल्म में प्रभास के ओपोसिट लीड रोल में आदाकारा शूती हसन नजर आने वाली है तो क्या आप इस फिल्म के लिए एक्साइटिड है हमें अपनी राए कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूले साथ ही साथ हमारी यूट्यूब चानल बॉलीक्राच शीडियोस को सब्सक्राइब भी जरूर करे ताकि हम सारी लेटिस्ट ख़बरे आप तक लाए वो भी सबसे पहले तो आज के लिए बस इतना ही हमज़ादी लोटिंग एक नई वीडियो और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिप्ट राइटर है मनीशा जैन बहुत बहुत शुक्री आप सकता क्या फिल्म के जीफ चाप्टर टू की रिलीस डेट सामने आई क्या है फिल्म में गरूरा के किरदार की असली सचाई फिल्म में पीम के किरदार के लिए किसी महिला को ही क्यों चुना हलो एन विलकम मैं हूँ आपकी होसिन दोस प्र्यांका और स्वागत करती हूँ आपका Walligrad Studios की आज की इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे फिल्म KGF Chapter 2 की अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो में एंड तक बने रहें फिल्म KGF इंडिया के उन गिने चुने फिल्मों में से एक है जो इंडिया के फिल्म स्टैंडर को रिप्रेजन्ट करती है KGF को लोग कितना पसंद करते हैं इसका अंदाजा आप KGF Chapter 2 के इंतजार से लगा सकते हैं अब तो फैंस हर छोटी बड़ी खबरों पर नजर रखते हैं ताकि उन से फिल्म से जुड़ी कोई भी इंफरमेशन मिसना हो जाए तो चलिए फिल्म KGF से जुड़ी आपकी डाइरी में कुछ और पने एड करते हैं और आपको फिल्म से जुड़ी चीजों की पीछे की कहानी बताते हैं और आप सुनकर दंग रह जाएंगे तो शुरवात करते हैं KGF Chapter 1 की शुरवात से जहां पर हमें एक महिला रमिका से नामक जो इंडिया के अंदर प्राइम मिनिस्टर होती है वो KGF की खात्मे के पैमान पर साइन कर रही होती है अगर आपको मालूम होगा तो इंडिया के अगर PM के लिस्ट निकाली जाए तो उन में से सिर्फ एकलौती महिला कोई और नहीं बलकि इंद्रा गांदी जी है और जब वो PM बनी थी तब का टाइम मूवी के टाइम से बिलकुल मैच खाता है तो इनका ये एक स्टेपल रिफरेंस हो सकता है क्योंकि अगर वो लोग चाहते तो वो एक male character को भी इसकी जगह रख सकते थे वही दूसरी तरफ इस movie में 24 news की जो face दिखाई गई है उनका नाम होता है दीपा लेकिन अगर आप CNN, IBM के top journalist का नाम देखेंगे तो उनमें से एक नाम होगा दीपा बालकृष्णल और वो करनाटका से बलॉंग करती है जहां से ये movie भी originally बलॉंग करती है लेकिन वही इससे भी ज्यादा interesting बात तो ये है कि जो date of birth रॉकी की फिल्म में दिखाई गई है जब वो license चेक करवाने जाता है असल जिंदगी में भी उसी किरदार को निभाने वाले यानि की rocking star yes की date of birth भी same है यानि की 8 January एक तरफ जहां केजिएफ की जान rocking star यश थे तो वहीं दूसरी दरफ फिल्म के विलन गरुडा ने भी लोगों की रूख अपा दी थी बहुत कम लोग ये जानते हैं कि फिल्म में गरुडा का किरदार निभाने वाले राम की ये पहली फिल्म थी क्या आपको पता है कि राम को acting का बहुत शौक है ये बात यश बहुत भली बादी जानते थे तो जब केजिएफ चैप्टर वन की script reading चल रही थी तब पहली बार राम और डारेक्टर नील मिले थे डारेक्टर को राम का अंदाज काफी पसंद आया उन्होंने केजिएफ के गरुडा के रोल के लिए उ वो आज राम से लेकर गरुडा तकी सफर को पूरा करने में काम्याब रहे है खेर आप हमें बताईए कि आपको फिल्म में गरुडा का किरदार कितना पसंद आया क्या सेकेंड चैप्टर में भी आप उस किरदार को देखना चाहते हैं आप अपनी व्यूस हमारे साथ क्या गुजारिश की सच्चु बाबा ने यंग्स्टर से ऐसे ही तमाम इंट्रिस्टिक सवालों के जवालों को जानने के लिए अंते तक जुड़े रहे हमारे साथ इस वीडियों क्योंकि हम आपको बता कर आए हैं हम पर कीज में से चुड़े काफी इंट्रिस्टिक और हि कुटता जा रहा है आपको बता दी केजिएफ चाप्टर 2 साल 2018 में आई कंदर के सूपर हिट सुम केजिएफ चाप्टर 1 का सीकूल है हमशकार मेरा नाम है निखीठा कुरों और स्वागत है आपका बहुत इस वीडियों से आज की इस वीडियों में हमबात करें बार केजिएफ 2 से चुड़े कई इंट्रिस्टिक फैक्ट्स के बारे में जो हमें खुल बताए हैं केजिएफ चाप्टर 2 के नाइप नहीं भर नायक आधा अधिना के दुबार करेश पूजर के शुब अफसर पर सब्चुगा सेट पर जज़स के साथ साथ कंटेस्टेंट्स और उनके मेंटोर्स वारा दिया गया एक ग्रैंट गल्प सभी जज़स और कंटेस्टेंट्स काफी एकसाइटेड नजर आ रहे थे उसे एकसाइटेड मॉव्मेंट के दौरान संजेदत ने कहीं ये चार बातें जिसने सभी जज़स और कंटेस्टेंट्स को एमोशनल होने पर मजबूर कर दिया था आईए जानते हैं कौन सी हैं ये चार बातें नमबर वण उन्होंने सभी लोगों से बात करते हुए सबसे पहले कहा कि इस तरह के महान दिन पर यहां बुलाये जाने पर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है भगवान आप सभी को अशिरवात दे इसकी बात आगे बढ़ते हुए उन्होंने अपने आक्टिंग करियर से रिलेटेट काफी एक्सपिरियंस और मेमरीज भी शेयर रही है बात करते करते वह थोड़ा ही मुश्ण हो गए और अग्मुश्ण हो कर कहा मैंने जीवन भर ज्यादा मैसे नहीं कमाएं मैंने जो कमाया है वह आप समका प्यार मुझे बहुत प्यार मिला रहे है और मैंने लाइफ टाइम के लिए कई फ्रेंड्स भी बताए हुए और अज्द में अपनी बात को खत्म करते हुए और अग्स्टर्स के लिए एक बहुत ही स्पेशल मेंस देट्स में कहा थी मैं हर युवा से हाद जोड़ कर नहीं देखना चाहुता कि फ्रुपया मेरे जीवन नाजीव मैं आप से अन्रोज करता हूँ इस तरह के जोखे ना लिए मैं नहीं चाहता कि युवा और आप सभी को किसी भी प्रॉब्ल का सामना करता हुए आपको बता दें के जीव चाप्टर डू चौधा एप्रिल को पूरे इंडिया में कई डिफरेंट लैग्वेजिस में रुलीज होने को क्या है आलिम हकी के जीव तू में यश को किस ने लिया इंटेंस लोग के जीव तू को कौन सा पोस्टर सोशल मीडिया पर हो रहा है व फिल्म का एक पोस्टर सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है इस पोस्टर में बिनेता या श्रिक कुर्सी पर वैचे हुए और एक ओर देखते हुए नजर आ रहे हैं पोस्टर में डार्क करण और दाढ़ी के साथ इंटेंस लुक में नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया इंफ्लोएंसर ने पोस्टर को ट्विटर पर शेयर कर दावा किया है कि फुम केजिएफ चाप्टर टू को तमलनादू भाश्रा के अधिकारों को फेमस प्रड़क्शन हाउस ट्रीम बॉर्यर पिक्टर्स को बेच दिया गया है मता दे कि सुन के जिफ चाप्टर टू को 16 जुलाई 2021 को रुलीस किया जाना था लेकिन कोरोना वाइरस के दूसरी लहर और उसके बाद के लॉक दाउन के कारण फुम की रुलीस डेट को बढ़ा दिया गया था हाली में फुम के दिंदेशन प्रशांत नील ने अपने इंस्ट्रग्राम पर एक पोस्ट शेयर कर नई रुलीस डेट का एलान किया था पोस्टर में लिखा था राक्षस तभी आएगा जब हॉल गैंगस्टरों से भर जाएगा उनके आगवन की नई डेट की घोशना की जा रही है साथ ही पोस्टर में एक सैनिक भी नज़र आ रहा था पोस्टर को सोशल मीडिया पर शेयर कर उन्होंने लेका राक्षस 14 अप्रील को आने वाला है लेकिन इसके साथ ही फिल्म में क्या आपको बता है कि यश का ये इंटेंस लुक कैसे आया है सामने कौन है वो इंसान जिसने ये लुक यश को दिया तो बता दे कि ये कोई और नहीं बलकि यश के हैस्टाइलिस्ट आलेम हकीम का काम है जो यश को भी परस्नली काफी टाइम से जानते हैं और यही रियर लाइफ में यश के हैस्टाइल करते हैं बता दे फिल्म में साउट के सूपरस्टार यश एहम रॉकी का किरदार ने भारे हैं उनके अलावा अभीनेता संचैदत मुख्य भूमे का विलेन अधिरा की किरदार में नजर आने वाले हैं और अभीनेत रिवीना टंडन भी एहम रोल प्ले करती दिखाई दे हैं फिल्म केजिएफ का पहला पार्ट 2018 में रिलीज हुआ था कन्नेट तमिल तेलू और हिंदी में रिलीज की गई थी इस फिल्म में कई रिकॉर्ड अपने नाम किये थे यह पहली कन्नेट फिल्म थी जिसने 250 करोर से ज्यादा की कमाई की थी और चौती हिंदी में डब की गई फिल्म थी जिसने सबसे ज्यादा कमाई की थी अब केजिएफ तू अपनी ही फिल्म में बनाए गए कितने रिकॉर्ड तोड़ पाती है यह देखना लायक होगा आपको क्या लगता है क्या केजिएफ टू 500 करोर या उससे ज्यादा का बिजनस कर पाएगी क्या प्रशान दील की केजिएफ चाप्टर टू पर लगी लागत वसूर हो पाएगी हमें कॉमेंस में जरूर बताइए और आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तका आप खुश रहिए और सेफ रहिए क्या है फिल्म की शूटिंग लोकेशन से जड़ी की डीटेल्स क्या होने वाला है केजिएफ टू का क्लाइमिक्स इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लास्तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवन स्वागत है आपका बोलीग्राथ स्टूडियोज में दोस्तों आज एक बार फिर बात करने वाले हैं फिल्म केजिएफ के अपकमिंग चाप्टर यानि की चाप्टर टू के बारे में जैसे कि आप सबको पता ही है कि केजिएफ चाप्टर वन दो हजार अठारे में रिलीज हुई थी और वोल्ड वाइड एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी यही रीजन है कि इसका चाप्टर टू सभी अपकमिंग मूवीज के लिस्ट में मोस्ट अंटिसिपेटेड है इस फिल्म से साउथ फिल्म इंडस्टरी के आफ्टर यश को भी सिनमाटिक फैन से काफी रिकॉर्गनाजेशन मिली और अब उनके गिंती एक रेजिंग सूपरस्टार के तौर पर की जाती है तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म केजी एफ टू के शूटिंग लोकेशन के बारे में जब से केजी एफ चाप्टर वन रिलीज हुई और खबरे आई कि केजी एफ चाप्टर टू भी जल्धी आने वाली है सभी फान्स के मन में एक ही सवाल था कि आखिर कौन सी है वो लोकेशन जहां पर केजी एफ टू की शूटिंग चिल रही है तो आपको बता दे मार्च 2019 में ही फिल्म का पहला शूटिंग सीक्वेंस हाइदराबाद में शूट किया गया था जो अगले कुछ महिनों तक चला लेकिन उसके बाद मार्च 2020 में ही कोविड नाइंटीन के लॉक डाउन की वज़े से सिरोग दिया गया और उसके कुछ ही महिनों बाद यानी ऑगस 2020 में बैंगलॉर के कटिवारा स्टूडियो में फिल्म को रिज्यूम किया गया बैंगलॉर के फेमस कुलार गोल्ड फील्ड में भी फिल्म के कुछ इंपॉर्टेंट सीन्स की शूटिंग हुई है KGF2 के शूटिंग लोकेशन का सबसे बड़ा हाइलाइट पार था गोवा का दूद सागर वाटरपॉल्स जी हाँ इस जगे पर यश के कुछ धमाकेदार आक्शन स्टन्स की शूटिंग हुई है और जो इस फिल्म के सबसे अमेजिंग आक्शन सीक्विंस के तौर पर माना जा रहा है जी हाँ बता दे दूद सागर वाटरपॉल्स इंडिया की सबसे खूप सूरत और एक्जॉटिक लोकेशन में से एक है और उस लोकेशन पर शूट किया गया है यश का खतरनाथ आक्शन स्टन्स कितना थ्रिलिंग होने वाला है हम इस बात का अंदाजा सिर्फा तो उसी ही लगा सकते हैं जल्दी फिल्म रिलीज होने वाली है हम जानते हैं आप सभी सबकमिंग फिल्म के लिए बेहद उत्सुख है दोस्तों किसी भी फिल्म का सबसे इंपॉर्टिंट पार्ट होता है फिल्म का क्लाइमेक्स इसलिए फिल्मेकर्स कभी अपनी फिल्म के क्लाइमेक्स को रिवील नहीं करना चाहते लेकिन मज़े की बात तो ये है कि हम आपको के जी एफ टू के क्लाइमेक्स की कुछ खास बात है बताने जा रहे हैं बता दे फिल्म के क्लाइमिक्स की शूटिंग के लिए एक सूपर एक्सपेंसिव सेट का अरेंजमेंट किया गया और सेट को हाइदराबाद के रामुजी राउ फिल्म सिटी में लगाया गया क्लाइमिक्स के सीक्विंस का ये मेइन सीन यश और संजेदत के बीच एक दमदार आक्शन स्कन पर बेस्ट रहने वाला है माना जा रहा है कि ये आक्शन सीक्विंस इंडियर फिल्म इंडस्ट्री के आश्क का सबसे एक्सपेंसिव आक्शन सीक्विंस होने वाला है जो वाकई में ओर्डिन्स को सप्राइज कर देगा डबिंग क्या होती है? सचिन गोले को किस ने किया KGF 2 में रिप्लेस? किस आर्टिस ने लाखों कमाए KGF को हिंदी में डब करके? कैसे होता है डबिंग मूवी में? अगर आपकी आवाज में कुछ खास है और आपको लगता है कि आपकी आवाज दूसरों से काफी अलग है तो आप आवाज की दुनिया में बहतरीन करियर बना सकते हैं अगर आप और लोगों से हटके कुछ अलग करियर बनाना चाहते हैं, तो एक वोईस ओवर आटिस्ट बनकर आप ना सर्फ अच्छा करियर बना सकते हैं, बलकि दूसरे करियर की अपेक्षा काफी अच्छा पैसा भी कमा सकते हैं. आज फिल्मों से लेकर नाटक, रेडियो, टीवी, विज्यापन, डॉक्यूमेंटरी, अनिमेशन, फिल्म्स, आडियो बुक आदी में डबिंग आर्टिस्ट की काफी मांग रहती हैं, अगर आप में वो बात है, तो आपकी आवाज आपको एक अलग ही पहचान दिला सकती हैं आपको बता दे कि डबिंग आर्टिस्ट बनने के लिए किसी खास योगिता की जरूरत नहीं है, अगर आपकी आवाज में दम है और आपकी लैंगविच पर पकड़ है मसबूत तो आप इस फिल्ड में एंट्री कर सकते हैं, अगर आप वोईस आर्टिस्ट या डबिंग आ सिचुएशन के हिसाब से अपनी आवाज में बदलावलाना जरूरी है, जैसे एमोशन और कॉमेडी की जगह पर उस हिसाब से अपनी आवाज का डालना जरूरी है, एक डबिंग आर्टिस्ट के लिए अफसरों की कोई कमी नहीं है, अकाश्वानी, दूरदर्शन, विभिन टीवी चानल्स, नातक, रेडियो, टीवी विध्यापन, डॉक्यमेंटरी, आनिमेशन फिल्म्स, औरियो बुक्स, आदी में डबिंग आर्टिस्ट के लिए अफसरों की कोई कमी नहीं है, ऐसे ही कुछ डबिंग आर्टिस्ट साउथ की फिल्मों का हिंदी वर्जिन तयार क अब चाहे वो बाहु बली हो या फिर केजेफ की सीरीज या कोई और साउथ की मूवी, सब में हिंदी में डब करने के लिए आर्टिस्ट चाहिए होते हैं, बता दे केजेफ को हिंदी में डब करने के लिए भी ऐसे ही आर्टिस्ट ने अपनी आवाज दे दी थी, वो नाम ह सचिन गोले जी हाँ KGF के कुछ डायलोग जैसे घायल शेर की सासे उसकी दहार से भी भयानक होती है जैसे दमदाब डायलोग हिंदी में यशने नहीं बलकि सचिन गोले ने बोले है चिलर के लिए हाथ फालाना पड़ता है, मोटो के लिए हाथ उठाना पड़ता है ये भी इनकी ही आवाज में धासु बना है और वो वाला तो डायलाव आपको याद ही होगा ट्रिगर पर उंगली रखने वाला हर शक्स शूटर नहीं होता लड़की पर हाट डालने वाला हर कोई मर्द नहीं होता और अपुन की आउकात अपने चहने वालों के अलावा कोई समझ नहीं सकता सचिन गोले के बोलने पर ही सबकी जुबा पर चड़ा है साल 2018 की मेगा ब्लागबस्टर फिल्म केजिएफ चैप्टर वन जबर्द स्टोरी और दमदार डायलोग से हिट हुई थी लेकिन आक्टर यश के रूप में दमदार डायलोग को हिंदी में सचिन गोले ने अपनी आवाज दी थी डबिंग आटिस सचिन की आवाज यश के साथ इतनी मिलती है कि फिल्म का एक एक डायलोग जान फूपता नजर आता है लेकिन अब आगे आने वाली केजिएफ 2 के हिंदी डब में भी हमें यश की आवाज में सचिन गोले को सुनने का मौकान नहीं मिलेगा जी हां दोस्तो, अब आप जब भी केजेफ को देखेंगे तो सचिन गोले को तो ज़रूर याद करेंगे लेकिन KJF2 के डबिंग स्टार को भी नजर अंदाज नहीं कर पावी जी हाँ KJF2 में हमें रॉकी की आवाज में संकेत महात्रे सुनाई देंगे अब दोनों में से कौन होगा बेस्ट फॉर रॉकी की आवाज आपको क्या लगता है हमने इच्चो कामन्ट सेक्शन में जरूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को कर दीजो लाइक, हमारे चानल को कर दीजो सब्सक्राइब आउन हाँ बल एकान बाना बलकूल मुद भूला मुविकार गालोग अस्क्री योद्धा माहुदी है इतना चला चैसे अमिता पक्च्चन की डायलोग आज मेरे पास कारी है अमना है शौरा कि दुभाने कार्च्चन की जब आप मैं शर्जी का प्यूची के जाए मेरे पास मान तो तकली नहीं के जिए उपने यश्की मां क मुषे लेकर चुही चुही चावला कर था हमारी नाई निंग की जहां लिए उपने लगारी है तो आही आए इनकभूर आवर्पान सर्वान करना सारुखान आज की जिए फिरेदारों में ज्यांग धेड़ोईं की चान्ट वर्मां स्टों के लगें बज़ताए है ऐसे भी जिए लिए श्रावन की जिए बख्थात्त गभारी आएपसात्रिदागापी तप कमा मुए जिए ओने चेड़ारी चाहि चुही अरफिक लिए लिए पार देखरवान की जिए निए पाल दो आवरी चान हमारी होंते फ्में आकी तेख में थेख्म उनिए हुआ ती जिए इसे पारते भाशाओं के सब टाइकों के साथ बिदू हुआ था इसलिए आदीश्याओं का सभी भाशाओं के इने की बिदेगा गेचित चुके इस अभी दर्श को मिने टैल बार मुच्छा दिया नार तरी इस जो इस बाच की गोड़ इस अभी दर्श को मिने की बिद्चु हो राइशाओं के सब तर्श को मिने आप रहे हैं आद रहे हैं कि इस बाच बाच पर दूस से पीचुमानी के अनाका उच बड़ा के अपना कुगा प्रिटीफाद के लगी में पज़ने पर दोबास कुरा में तावर दाएं अजरे या जोड़ार उसे क्यान इसी के रजाज़ने का भाप भाप भेल्या तोषी कि रजाने मोड दोड़ एक राएं में जाने मोडिन जाना जुम कार चाहन इसी को पर दोड़े करें तोड़र वैपेर घ्रब्स केereशि सर फोलु क्यूтории रे तर पर दाफतर हम कॉर्खार राफित करने की जहां निर्देशक ने गज़ी कुप्ती और कैली रसे तुम्हें विलाई है वह यज़ से गज़ केसरी और संथी से गवर्चाशी का तथिल्पर उने भीगी है ए आर मुझा दॉस वर्टमान्द अपनी निर्देशन के पी ग्राफिक काउं में हुगी है जुसमें या एक मुझे मुवी कावे निखाई रही तक है मुवी एक कांद थी त्विलर मुवी निर्देशन ते इस प्रजेक के लिए ग्राफिक कांद को स्केच करना सुनी गडिया में मुवी की शुटिंग दॉहतर बाइक की शिरू होने की उनिड़े है और इसके एक बरी बज़ित की प्रजेक्ट होने कांद की शुटाना है साल जिवारी मुझे पर चांस की बारी में आना उच्टन की मुवी कर सकते है रश्नी कांद अभी री था उनकी आफी मुवी के इस लिवार रफंग दो तो पच्छास परो रुपे का रुपार दिया लेकिन दो सब परो रुपे का भारी बज़टों को गुटनाए की महामाहिन निवाकाओं के लिए महामी इस्याविद हो A.R. Murga Dots लेना के विश साथ सुपनाखी में काम किया से बल भी 2000 अप्टी तो रुपाइए अप्टीर अप्टीर में सुनाखी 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 मेर्देश उप लिए शुटिया विश देख वोग्स ऑपिस पर एमरेज रिस्पॉंग ती अव्लेकिन मूबी में इंजल सीथे खेलाया कि वो था सुनाखी सुनाखी सुनाख का अच्छर ये तो सभी चांगे एगी सांगे लगार यास्टी निद्धी सेटीर श्वाखाँ सुनाखी अच्छावां के जिए अप्रफ़े को में प्रिशान इंक इनिटेशन है की अच्छावार की ते चांगे लिए गुषान दूजान के लिए घ्लावार की में प्रफ़ाज और शुटी हच्छ पर मोखे हो भी काउमे केजीएफ 2 के टीजर पर फैंस का प्रशान नीले क्यों जताया अभार केजीएफ के रॉकी भाईगी नहीं अधीरा भी क्या एंट्री मारेगा अक्षे के बाद क्यों दूसरे नंबर पर है याश्की केजीएफ 2 जानने हैं सुभी सवालों के जवाब तो वीडियो के अंतक बने रही है हमारे साथ मैं हूँ आपकी होस्तम दोस्तन विता पाचत और पॉलिगेज स्टूडियो की फ्रूमें दुनिया में करती हूँ आपका स्वागा दोस्तो साथ सूपरस्टा यश्की केजीएफ 2 कर इंतजार दर्शिवों के बीच बहुत ही बेसबरी से हो रहा है ये फिल्म चुलाई 2021 को रिलीज होने वाली थी लेकिन कोरोना वायरस में हमारी की बज़े से ये सिर्मा घरों तक नहीं पहुंच पाई है फिल्म के निर्माताओं ने कुछ महीनों पहले केजीएफ 2 कर टीजर जारी करके फैंस को रिलीज के बारे में जानकारी दी थी लेकिन कोरोना रे फैंस और निर्माताओं दोनों की उमीदों पर पानी फेर दिया है बता देंगी उन महीनों पहले रिलीज वे टीजर पर कुछ जादू हुआ है इस पर फिल्म के डिरेक्टर प्रशान नील ने कुछ जिर पहले ही ट्वीजर पर केज़ टू का टीजर शेयर करते हुए फैंस को शुक्रिया कहा है केज़ टू के टीजर ने 200 मिलियन व्यूज का आंकड़ा पार कर लिया है प्रशान नील ने फैंस को टीजर पर इतना प्यार बरसाने के लिए धन्यवाद कहा है प्रशान नील ने ट्विटर पर लिखा है आग सभीरी फिल्म के टीजर को जो प्यार दिया है उसके लिए शुक्रिया फिल्म वैसे तो सब को पता है कि फिल्म केजियर 2 में यश्का मकाबला संजदत के साथ है जो बॉलेवुद के खल नायक माने जाते हैं संजदत ने KGF 2 के लिए पिने लोग के साथ एक्सपेरिमेंट भी किया है KGF 2 से सामने आया संजदत को फुस लोग दर्शकों को बहुत पसंद आया है जिसकारण दर्शक काफी excited हैं अगर KGF2 की release की बात करें तो यह दीरे दीरे mystery बन पी जा रहे है शायद अक्षे की सूरे वंची के लावा यश की movie KGF2 तारीक को आगे बढ़ाने में पहले number पर है जल्दी नहीं हुए फिल्म तो यश के चाहने वालों के patience में जरूर कमी आए यो फेवरेट यूट्यूब चैनल बॉलिग्राट स्टूरियोज और आज हम बात करने जा रहे हैं के जीएफ चाप्टर वन से जुड़ी कुछ ऐसी इंट्रेस्टिंग बातों के बारे में जो आपको काफी इंट्रेस्टिंग लग सकती है तो उन सारी बातों को जानने के के लिए हमारे इस वीडियो को अंतक देखते रहे हैं के जीएफ चैप्टर वन की ब्लॉक पस्ते सपलता को हम धन्यवाद देना चाहेंगे कि यश महज अप सिर्फ एक सेंडल वुद स्टार बंकन नहीं रहे गए हैं एक्टर ने अपनी फैन फॉलोइंग से आज नेशन को भी क्रॉस कर दिया है जिसका साब सीधा असर के जीएफ टू पर दिखाई देगा इतना ही नहीं यश खुद भी अपनी बढ़ती पॉपुलारिटी से खास बाकिफ हैं और उन्होंने के जीएफ टू के लिए मेकर से एक भारी रकम की मांग भी की है दोस्ते इस बात में जादा मांग कर रहे हैं हाला कि के जीएफ बन की पेइमेंट उन्हें रिलीस के बाद ही मिली थी लेकिन अब सीकुल की बात करें तो के लिए अपनी फीस सीधे सीधे डबल कर दी है उन्होंने जिहां दोस्तों यश ने फिर्म के लिए 30 करोर रुपे की मांग की है जिसे मेक मेकर्स ने इसके अलावा यश को ऐसे भी प्रॉमिसेस किये हैं जो वाकई लाजवाब हैं दरसल मेकर्स ने उन्हें थीएटिकल बिजनस में इसे होने वाले टोटल प्रॉफित में से कुछ हिस्ता देने का भी शेयर की बात की गई है उन्हें यह चीज ऑफर में मिली है या तो कमाई के रूप में बड़े-बड़े फिगर्स सामने आएगी और ऐसा लगता है कि इस बार तो मेकर्स भी यह बात जानते हैं तब ही तो इतना चिल से अभी तक यह कहा जा रहा है कि केजी अफटू यश की तरह एक जैकपॉट के रूप में सामने आने वाली है दोस्तो यश के अलावा संजेदत, श्रिंदी शेटी, रवीना टंडन जैसे और भी कई सारे स्टार्स मौजूद होने वाले हैं ये फिल्म कन्नड़ा, हिंदी, मल्या, लम, तेल्गू और तमिल जैसी पाच लैंग्विजिस में 17 दिस्टेंबर को रिलीस की जाने वाली है फिल्म से जोड़ी कुछ ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक कीजे, शेयर कीजे, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जहुर दबा दिजे तो आगे शुरू करते हैं आज का ये मंचुद्दार वीडियो दोस्तो के जीएफ के रॉकी भाई इस समय हॉलेवुद के रॉकी यानि की सुल्वेस्टर स्ट्यालों की सलाम अशुरा कर रहे हैं कि कैसे आपने पंचिस को स्ट्रॉंग किया जाए लेकिन जैसे ही ये बात बॉलेव जबनेता टाइगर शॉफ के कानों तक पहुंची उन्होंने दहाड मारी ट्वेटर पर और लिख दिया एक ट्वीट अपने प्यारे चहेते आईगन को दरसल रैंबो बनाने की ख़बर सामने आई है जिसमें टाइगर स्कॉफ को बतौर अभी नेताव लेने की ख़बर भी सामने आई शुकी है पिल्म से जुड़ा एक फ्रांग में एक पोस्टर की देखा गया है जिसमें टाइगर सिल्वेस्टे स्टेलोन की तरहे रेड हेट बेंजिना पहने फुल बॉडी पर ओल लगाए दूल मिट्टी को अपने जिम फिट बॉडी पर चिपकाए नजर आए कई दर्शेकों ने उनके लुप को पसंद भी किया तो कईयों का कहना था कि वो ही मैन के एक्शिन फिगर की तरहे नजर आ रहे हैं वही आपका क्या कहना है इस बारे में और तो और जब बॉलेवुड रैंबो की बात बॉलेवुड रैंबो के कानों तक पहुंची तो उन् करनब गुसामी की कही वस एक बात फिर क्या था बाल ठाकरे की तरह रैंबो के हीरो टाइगर ने कर लिया फिल्म से पैक अप और इसके बाद ये फिल्म पहुंची सीधा अपने रॉकी भाई के पास लेकिन रॉकी भाई ने भी कसम खाई हुई है जब तक बाहुबली का रि नहीं कचवा पा रहे हैं ताकि दर्शक उने रॉकी भाई की जगए यश ना बोलने लग जाएं ऐसे में वो कैसे रैंबो के लिए हामी भर देते तो फिर हुआ वही जो मंसूरे प्रशांत नील होता है प्रशांत नील जो केजयर की सक्कुष में इतने दूबे हुए थे कि वो अपनी फिल्म सालार के बारे में लगता है पूल ही गए हैं तब ही तो फिल्म को लेकर कोई नई खबर नहीं आ रहे हैं वही अमीर होने की जग ने रॉकी को इतना पागल कर दिया है कि वो अपनी फिल्म के टीजर में जो स्मोकिंग की वार्निंग देना ही बूल गए य यानि जवार एंटी स्मोकिंग की गोहार के साथ वही फिल्म के कांस पर रॉकी भाई का इतना गहरा असल हुआ है कि वो फिल्मेकर्स को इकेजर चाप्टिव 2 के रिलीज देटिक की लेयर करने की पूल दे रहे हैं जी हां एक दम बोले तो भंकी लेकिन बेचारे फिल्मेक में साथी साथ दर्शकों को हर बार स्वारी बोलकर रिलीज देट को आगे खिसकाएंगे तो धंगी नहीं तो क्या फूलों की माला चड़ेगी इन फिल्मेकर्स पर लेकिन ताजा कबर यह है कि सारा कामत का है अधीरा की आवास पर अरे नहीं भाई संजर इतका गला एकदम ठीक है मामला दरसल यह है कि अधीरा का कंड़ वाईस ओवर अभी तक बीच में ही लटका है जिस वजह से फिल्म पोस्ट प्रोडक्शन में फसी हुई है और फिल्म में एक इंटेंस डार्क और स्लो सॉंग होगा जो सिर्फ और सिर्फ अधीरा की एंट्री के लिए इस्तिम के जीएफ में बल्कि पूरी की पूरी आर्मी लेकर लोट रहा है जिसकी तादाब इतनी है जितनी की के चैप्टर वन की पूरी क्रिव समझ लीजिए और जब ऐसा लीडर फिल्म में एंट्री लेगा तो क्या पिना बेग्डाउंड मूजिक के लेगा अजी नहीं दोल ता रौकी के सामने जिर्फ एक ही में विलिन था वहीं इस बार रौकी की समस्याएं बढ़ती ही जाएंगी यानि पहले अधीरा से निपटना होगा फिर इनायत खलील का सामना करना होगा और ये बिकी हुई गौर्मेंट को भी अपनी ओर करना होगा लेकिन काफी पुरानी कहा कि लड़की पर कभी विश्वास नहीं करने का बिलकुल रिक्स नहीं लेने करे बाबा लेकिन रिक्स तो रौकी भाई ने ले लिया प्रमिका सेंग पर वरोसा करके क्योंकि एक दिन पहले ही उन्होंने चिप टिप पर सा पानी का वीडियो देखा था अब लड़कडाते को बैसाखी का ही सहरा था तो रौकी भाई की गर्ल्फरेंट वीना ने उन्हें सम्हाला तो लेकिन अंत में जीत रमिका की ही हूँ क्योंकि शहर की लड़की ने शहर के लड़के को पुलिस वालों के हाथों मरवा दिया जिसके बाद रीना और रमिका ने वूमेन इंपाव शेयर करें और चैनल को सुस्क्राइब करना भूलें आज की स्ट्राइटर है तिम्रंग्रावर डिस अंड़तास साही का सायो नहरा इस मूवी में दोस्तो चार चांद लगाने वाले सफल शूट लोकेशन्स और उसकी इंट्रस्टिंग फैक्स के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे KGF मूवी साल 2018 की करनर फिल्म थी जिसने लोगों का दिल जीता चाहे वा अपनी सिनमाटिग्राफी से हो, डांस से हो, म्यूजिक से या डालॉक से दोस्तो KGF के हर पहलों ने और्डियन्स के दिलों में अपनी खास और इंट्रस्टिंग पहचान बनाई हर मूवी में दो तरह के लोकेशन्स होते हैं, लाइब लोकेशन्स और स्टूडियो लोकेशन्स बात अगर इस मूवी के खास शूट लोकेशन्स की की जाएं तो दोस्तो फिल्म कई सारे लोकेशन्स और पार्ट्स में शूट हुई थी जैसे कि कुलार, मायसूर और नॉर्थ करनाटिका के पार्ट्स में भी मूवी को रियल फील देरे के लिए दोस्तों ये मूवी कुलार के गोल्ड फील्स पर शूट की गई करनाटिका के डस्टी और गोल्ड माइनिंग सेट पर शूट हुई और दोस्तों के सेट के लिए काफी बड़े स्पेसे चूस की गई थी आर्ड डिरेक्टर शिवा कुमार ने कुलार गोल्ड फील्ड को रीक्रेट किया वी एफेक्स एफेक्स की मदद से और दोस्तों आक्टर यसका कहना था कि फिल्म के एक एक सीन के बाद ही शूट करना खास फिल्ण थी दोस्तों फिल्म के सेट गरांट बड़े और काफी स्पेशियस हैं जो कि फिल्म को एक जजानटी फील देते हैं तो दोस्तों आप हमें कॉमें सेक्षन में ज़रू बताएगा कि आपको इस फिल्म के खास लोकेशन से जुड़े सबसे फेवरेट फाक्त कौन सा बड़ा सर्प्राइज मिल सकता है KGF फैंस को दशेरा पर ऐसे ही तमाम सवालों की जवाबों को जानने के लिए अंत तक जुड़े रही हमारे साथ इस वीडियो में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे बड़े सर्प्राइज के वारे में जो जल्दी ही मिल सकता है KGF के फैंस को हमें मिली जानकारी के मताबिक दशेरा पर KGF फैंस के लिए एक बड़ा सर्प्राइज सामने ला सकती है KGF की टीम तो क्या है ये बड़ा सर्प्राइज आएए देखते हैं इस वीडियो में साथ इंडियन आक्टर यश की KGF चाप्र टू साल की सबसे अंटिसेपेटेड फिल्म है हाला की रिलीस का इंतजार अभी भी जारी है लेकिन फैंस अपने फेवरेट रॉकिंग स्टार यश भाई को फिर से एक बार बड़े परदे पर देखने के लिए बेताब है KGF चाप्र टू का क्रेज भी इतना बढ़ रहा है कि सोशल मीडिया हर दिन KGF टू पर हैश्टेग से गुलजार हो रहा है आपको बता दें हाल ही में रॉकिंग स्टार यश को एरपोर्ट पर देखा गया था वहाँ पर वे कई फैंस के साथ सेलफी लेते हुए और पेपराजी को कोज देते हुए एक अलग अंदाज में नजर आए बाद में उन्हें मुंबई की रोट पर भी देखा गया स्क्रीन पर उनके स्टार और तोर तरीकों ने पहले ही पैन इंडिया फिल्म फैन वीवर्स को अट्रेक्ट किया है लेकिन अब उनकी रियल लाइफ लुक्स भी खूप सुर्खियां पटो रही हैं जिससे पता चलता है कि रॉकी भाई रियल लाइफ में भी वही स्टाइल और स्वाग कैरी करते हैं यश के इस लुक को पसंद करने वाले फैन्स ने उन्हें रियल बॉस कहा और अनुमाल लगाया कि यश संजेदत और अविना टंडन अभी नीट केजी एफ टू भारत में सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक बन जाएगी हाल ही में KGF 2 की मेकर्स ने अनॉंसमेंट की कि फिल्म अगले साल 14 एप्रिल को सिनेमा घरों में उतरेगी इंस्टाग्राम पर एक नए पोस्टर शेयर करते हुए आक्टर यश ने पोस्ट को कैप्शिन दिया हम 14 एप्रिल 2022 को सिनेमा घरों में उतरेंगे प्रशांत नील की डिरेक्टिट मूवी KGF चाप्टर 2 2018 में रिलीज होने पर फिल्म इंडस्ट्री में तूफान ला दिया था अब सब के नजर KGF के दूसरे पार्ट पर है बॉलीवुट अभी नीता, संजेदत अगले पार्ट में उपोजिशन का रोल निभाते हुए नजर आएंगे जब के KGF चाप्टर 2 फिल्म, कंणड, तमिल, तेल्गू, मलियालम, हिंदी में रिलीज होगी फिल्म के रिलीज डेट में अलरेड़ी इतना लेट होने के बावजूद, फैंस के एकसाइटमेंट में कोई भी गरावत नहीं आई है लेकिन ऐसा लगता है कि फैंस KGF की दूसरी इंस्टॉल्मेंट में KGF के मेकर्स के तरफ से एक बड़े सर्प्राइज की होब कर रहे है हमें मिले मेडिया रिपोर्ट के मताबिक KGF 2 का फॉर्स्ट सिंगल दशैरा तक रिलीज होगा लेकिन इस बात की अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है अब ये देखने वाली बात होगी कि KGF 2 के मेकर्स फैंस की डिमांड फुल्फिल करते हैं या नहीं KGF 2 से लोगों की क्या-क्या उमीडे है KGF 2 का लोग कितनी देश सब्ली से इंदजार करते है KGF 2 के डिले होने का क्या वीजन है नमस्कार दर्शको आप सभी का मैं बहुत-बहुत स्वाबित करते हुँ Bollygrad Studios में मैं हूँ आपकी बोस और दोस्त सिमरंट गोवन आज हम बात करेंगे बॉलेवोटी एक ऐसी मूवी जिसने रिलीस से पहरे ही लोगों के तेलो और दिमाग पे अपना कब्जा जमा लिया था इसके दूसरे पार का लोग इतनी में सभी से इंदजार दजें है कि मुझे तो लगता है कि ये साल की most rated film खेलाईगी हम बात कर रहे हैं प्रशात नील वारत देखी गई के जिएक टूखी ये फिल्म एक कंटनल लांगविज के रियोडिक ट्रामा फिल्म है जिसे रिलीस किया जाएगा पांच भाशाव में यानेगी तमिल, तेलेबू, मल्यालम और हुंगी में यश ने इस फिल्म से लोगों का दिल चीट गिया था लोग इस फिल्म के दिवान ही हो चुके थे और यश के भी अब इस फिल्म के रिलीस होने का बख आ चुका है जिया दोस्तों ये फिल्म पहले रिलीस होने वड़ी थी 23rd October 2020 को लेकिन COVID pandemic के चलते इस फिल्म की रिलीस वो पोस्पॉन कर दिया गया अभी हाली में ही 21st Jan 2021 को ही इनके फिल्मेकर्स ने बताया है अब ये फिल्म रिलीस होने जा रहे हैं 16 July 2021 को लेकिन आपको अब बता दो कि शायद इस फिल्म की रिलीस देट फिर से आभी बढ़ने वाली है लेकिन आज हम आपको एक ख़वर देने वाले हैं इस फिल्म के रिलीस देट पोस्पॉन होने की पास्ट जी हाँ दोस्तों ये ओडियंस के लिए एक बहुत दुपताया ख़वर है लेकिन इस फिल्म की अनलेस्स तरन आदर्श ने बताया है कि इस फिल्म को पोस्पॉन करना पड़ेगा कुछ टेक्मिकर इस ठीक करने के लिए और फिल्म एकस के अकॉर्डिंग इस फिल्म को रिलीस की रेट इसले पोस्पॉन की जारी है क्योंकि COVID pandemic की situation जीए और safety भी बहुत माइडर रखती है और जब तब COVID pandemic की situation जीए नहीं हो जाती है तब तब इस फिल्म को रिलीस नहीं किया जाएगा और जब तब ये फिल्म सिनेमा हॉल पे रिलीस नहीं किया जाएगा और जब तब ये लोगों के लिए बहुत दुटायर कवर है और कुछ लोग इस decision से खुश्वी है और कुछ निराश है कि वो अपने actors को बहुत ज़्यादा देश से देखना जाते हैं और इस सब्री से इंतजार करने थे इस फिल्म के रिपीस का हॉल लेकिन आप पहिना जाएगे हमां के लिए और भी बहुत साइट पकी खब लिए कर आएंगे इसके माइस से चुड़े रहे हैं के साटलाइट राइज इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूगी हमारे इस वीडियो में तो लाश्तक बने रहे हमारे साथ हेलो एव्रिवान स्वागत है आपका बॉलीग्राब स्टूडियो में साट सटर यज की सूपर हिट फिल्म के जीएफ चापटर वन की मेगा सक्सेस के बाद फिल्म का सेकेंड पार यानि के जीएफ चाप्टर टू भी जलद ही बड़े परदे पर रिलेज होने वाला है जी हाँ जबसे बारे में आनाउंसमेंट हुई है के जीएफ के फैंस तो म जी तामिल और जी मल्यालम को रिकॉर्ड कीमत पर बेचे गए हैं KGF चाप्टर टू जब बनाई जा रही की उस वक्त किसी ने उमीद नहीं किया था कि इस फिल्म को इतना अच्छा रुस्पॉंस मिलेगा साथ इसकी सैपलाइट राइस इतने कडोरों में बिकेगी रौकी भाई यानि की इश ने इस फिल्म के लिए 15 करोर रुपे चार्ज किये थे लेकिन रौकी भाई का कारेक्टर इतना जादा फेमस हुआ कि KGF चाप्टर वन से जादा लोग रौकी भाई के कारेक्टर को आज भी याद करते हैं इसी से खुश होकर रौकी यानि की इश को 15 करोर की जगे 30 करोर का चेक लिया गया अब फिल्म के सेकंड सीक्वल के लिए भी इश डबल चार्ज कर रहे हैं इश के बाद इस फिल्म में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का है तो वो है बॉल बुडबिनेता संजय गत का जी हाँ संजय गत इस अपकाविंग फिल्म में अधीरा का कारक्टर प्ले करने वाले हैं जो की एक नेगटिव कारक्टर होने वाला है और अपने इस किरदार के लिए संजय गत ने करीब 9 करोर रुपे लिए हैं इस फिल्म से काफी सारी उम्मीदे हैं दर्शकों को और साथी मेकर्स को भी हम उमीद करते हैं कि जिस तरीके से दर्शकों ने केजिय गत के पहले भाग को प्यार दिया था तो दोस्तों इन तमाम सवालों का जवाब आपको अपकमिंग फिल्म केजिय एफ 2 में मिल जाएगा बस फोड़ा और अंतुजार और करना है फिल्म को लेकर ओडियन्स के बीच इतने एकसाइसमेंट और क्योयोसिटी है कि शायद इसी वज़े से केजिय एफ के चाप्टर 2 के से फ्लाइट राइट को इतने महेंगे तरज पर बेचा गया है आप सभी कितने जादा उतसाहित हैं केजिय एफ चाप्टर 2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके सरूर बताएं किस ख़बर से चौके केजिय एफ फैन्स क्यों हुआ मूवी का रीशूट ऐसे ही तमाम केजिय एफ से जुड़े सवालों के जवाबों को जानने के लिए अंतितक जुड़े रहिए हमारे साथ इस विडियो में रॉकिंग स्टार यश की केजिय एफ चाप्टर 2 इन दिनों काफी सुर्खियों में है और आए दिन हम इसके बारे में कोई न कोई नई नीउस सुनते ही रहते हैं लेकिन हमें फिलहाल में एक ऐसी नीउस के बारे में पता चला है जिस पर शायद आपका विश्वास करना मुश्किल होगा क्योंकि ये नीउस आपके लिए काफी शॉकिंग होने वाली है अब आप सोच रहे होंगे ऐसी क्या नीउस है तो चलिए देखते हैं आगे विडियो में नमस्कार मेरा नाम है निधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉली ग्रैट स्टूरियोज में KGF चाप्टर 2 2018 की फिल्म KGF चाप्टर 1 का सीक्वल है आपको बता दें KGF की पहली फिल्म दुनिया भर में संसनी बन गई थी और इसे खूब पसंद किया गया था इस फिल्म में रॉकिंग स्टार यश एक बार फिर से लीड रोल में नजर आएंगे इस फिल्म में कंदर्ट सूपर स्टार रॉकिंग स्टार यश के साथ साथ की जी एफ टू में बॉलिवुड के सूपर स्टार संजैदत यानि हमारे संजीू बाबा और बॉलिवुड की टिप टिप बरसा पानी गर्ल यानि की हमारी रवीना टंडन मुख्या भूमिकाओं में नजर आएंगे KGF2 को अगले साल 14 एपरिल को थीटर्स में रिलीस करने की अनौंसमेंट की गई है फिल्म लंबे समय से पोस्ट प्रोडक्शन के आधीन है और सभी को लगा फिल्म के शूटिंग कम्प्लीट होकर रैप अप भी हो चुकी है हाला की लेटेस्ट अपडेट्स ये इशारा दे रही है कि KGF2 यूनिट ने बैंगलोर में एक फाइट सीक्वेंस की शूटिंग अभी पूरी की है ये वास्तव में KGF2 फैन्स और वैल विशर्स के लिए एक शौकिंग निउस है क्योंकि सभी को लगा था कि फिल्म के शूटिंग पूरी हो गई है लेकिन ऐसा नहीं है KGF2 के डिरेक्टर प्रशांत नील प्रशांत नील की सालार में चले गए और इस फिर्म की शूटिंग टेज स्पीड से आगे बढ़ रही है इस फैक्ट को देखते हुए ये एक वास्तविक आश्चर्य की बात है कि KGF2 की शूटिंग अभी भी शूटिंग के स्टेज में ही है अब इस बात की पुछ्टी तो खुद टीम के मेंबर्स ही रही सकते हैं लेकिन आप इस बात पर क्या सोचते हैं हमें नीचे लिए गए कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले आज की रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही बॉलेवुड जगत की अन्या ख़बरों के लिए जुड़े रही है हमारे साथ बॉली ग्राइट स्टूडियोज में क्यों भड़के KGF फैंस? रॉकी भाई के कैरेक्टर के लिए यश थे दूसरी पसंद कौन था फिर रॉकी भाई के रोल के लिए पहली पसल KGF चाप्टर वन वास्तव में इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की एक बैंचमार्क फिल्म बन गई है इस बीच हर गुजरते दिन के साथ फांस के बीच KGF चाप्टर 2 को लेकर एकसाइटमेंट पढ़ती ही जा रही है नमस्कार मेरा नाम है निधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉली ग्राइट स्टूडियोज में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KGF 2 से जुड़े कुछ ऐसे रास के बारे में जो ना तो आपने सुने होंगे ना आपने सोचे होंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को प्रशांत नील की KGF सीरीज में अब तक अपनी एक अलग दुनिया बना दी है जिसे KGF 2 के ओफिशिल टीजर की दुआरा सेट किये गए रिकॉर्ड से आसानी से पता लगाया जा सकता है रॉकिंग स्टार यश एक पैन इंडिया अक्टर बन गए हैं वहीं प्रशांत नील की काउंटिंग अब A-Listed Directors में होने लगी है इसके अलावा KGF Chapter 1 के माध्यम से आक्टिंग के शुरुआत करने वाले गरुन अब साउथ फिल्म इंडिस्ट्री के फेमस अक्टर्स में से एक है वियर्स को फिल्म की सिनेमेटोग्राफी और उसकी प्रजेंटेशन का होनर सबसे ज्यादा अट्रेक्ट करता है KGF के सिनेमेटोग्राफर गुवन ने भी फिल्म के लिए बड़ा पेमेंट पाकर पॉपुलारिटी हासल की जहां सभी फान्स KGF को अपडेट का भी सब्री से इत्जार कर रहे हैं वही फान्स इस फिल्म का निर्मान से जुड़े हर पहलू पर नजल रखे हुए हैं हलांकि हाल ही में होमले फिल्म्स के डिरेक्टर और KG Connect के फाउंडर कार्दिक ने अपने सोशल मीडिया पेज पर एक मिसलीडिंग इन्फोरमेशन शेयर की जो फिल्म के फैंस के साथ अच्छी नहीं रही और जिसके लिए उन्हें बाद में पच्चतावा भी हुआ कार्दिक ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक पिक्चर शेयर की जिसमें लिखा था रॉकिंग स्टार यश नहीं ये मंचू विश्नु थे प्रशांत नील ने पहले मंचू विश्नु को KGF सुनाया लेकिन उन्हें स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई और उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया और उन्होंने पोस्ट को कैप्शन दिया तेलगो फिल्म इंडस्री के करीबी सूत्रों से सुना कि विश्नु मांची नहीं कहा है अगर सच है तो मैं दोहराता हूँ इसमें 0 प्रतिशत सच्चाई है प्रशांत अब तक विश्नु से एक बार भी नहीं मिले है हाला कि बाद में उन्होंने माफी के नोट के साथ ट्वीट को हटा दिया मिसलीडिंग इन्फरमेशन से रिलेटेड कोई भी ओफिशियल कन्फरमेशन या क्लियर एंस नहीं आया कई यूजर्स ने सिनमाट्रोग्राफर को फटकार भी लगाई यहां तक कि ये भी क्लियर नहीं है कि यश्के बजाए रौकी भाई के किरदार के लिए अभिनेता विश्णू पहली पसंद थे या नहीं या क्या तेलगू अभिनेता ने ऐसा कोई बयान दिया भी था या नहीं हाला कि misleading information शेयर करने के लिए माफी मांगने के बाद कई लोगों ने कार्थिक की तारीफ भी की एक interview में प्रशान्त ने खुलासा किया था पैन इंडिया मार्केट के लिए सबसे पहले आपको एक बड़े बजट और एक बड़े स्टार की जरूरत होती है इसलिए यश आटोमाटिकली इस प्रोजेक्ट में शामिल हो गए मैंने उनकी फिल्म में पहले देखी थी और मैं उनका फैन था इसलिए जब आप किसी अक्टर के फैन होते हैं तो उनके साथ काम करना असान होता है इसलिए इन ही सभी पहलों पर विज़ार करते हुए ये कहा जा सकता है कि तेलगू आक्टर विश्णू के बारे में इन्फरमेशन मिसलीडिंग थी और यश केजियेफ के लिए पहली पसंद थे तो आप बताईए क्या आप तेयार हैं एक बार फिर से रौकी भाई का चलवा देखने के लिए हमें नीचे कॉमेंट सेक्षन में इस शीज का आंसर जरूर बताएं और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेर और कॉमेंट करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले टीवी कमेर्शियल या फिर कोई शो जिसका वो पार्ट बनी हो या फिर कोई नई दिल्चस्प बात जो स्टार्स शेर करना चाहते हूं यहां तक की बड़े बड़े प्रिजेक्स के प्रमोशन भी सोचल मेरिया पर अराम से हो जाते हैं इसलिए आज के जमाने में सोचल मेरिया को एक वरदान माना जा सकता है जिसके बिना शायद से लोगों को अपनी जिंदगी में थोड़ी कमी महसूस होगी तो आईए हम लोग आज बात करते हैं इसी टॉपिक पर बात करेंगे केज फ्टू के स्टार कास्ट और उनकी सोचल मेरिया अक्टिविटीज पर तो जिन स्टार्स की यहां बात करी जाएगी वो हैं अपकमिंग मूवी केज फ्टू के स्टार्स जो कि आज कल सोचल मेरिया पर काफी आक्टिव दिख रहे हैं अपकमिंग मूवी केज फ्टू को प्रमोट करने के लिए शुरुआत करते हैं यश से तो यश आज कल काफी टाइम अपनी फैमली के साथ बिता रहे हैं यश ने हाल ही में अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ अपनी फोटो पोस्त की थी जहां पर कुछ ऐसा देखने में लग रहा था कि यश अपने बच्चों की बात काफी ध्यान से सुन रहे हैं जो कि काफी क्यूट लग रहा था यश अपनी बेटी से बहुत जादा प्यार करते हैं और इसलिए उन्होंने डॉर्टर्ज जे के दिन अपनी बेटी के साथ पिच्चर शेयर करते हुए लिखा मैं तुम्हें पूरी जिन्दगी बात करते हुए सुन सकता हूँ तुम मेरे दिल का एक अनमोल टुकड़ा हो अगर दूसरी और बात की जाए संजदत की तो संजदत ने अपने डेब्यू एक्सपो की पिक्स भी ड्रॉप की थी हाली में और उसके साथ साथ ही अपने एक अडविटीजमेंट से भी रिलिजेट पोस्ट शेयर किया जो की था विलन पर्फियूम का संजदत हमेशा से ही गांधी जी को अपना इंस्पिरेशन माते हैं इसलिए उन्होंने गांधी जयनती पर गांधी जी वाले एक पिक्चर भी शेयर की थी और कैप्शन में लिखा उस इंसान के लिए जिसने हम सबको सिखाया साथ ही संजद अधी केज़ फ्टू की प्रोमोशन के लिए पोस्टर शेयर करते हैं और कॉमेंट सेक्शन में भी फैन से इंटराइट करते हैं इसके साथ ही रवीना टंदन की बात करें तो वो आजकर अपने शेडियूल के चलते अपना टाइम फैशन मॉरलिंग में दे रही है उन्होंने कई सारे पोस्ट शेयर किये हैं जिसमें वो सेट्स पर रेडी हो रही थी या फिर अपना फोटो शूट करा रही थी रवीना ने अपने हैर में भी एक चेंज किया है जिसके पेगनों ने इस्टेग्राम पर शेयर की है रवीना अभी अपने सोशल मीडिया अक्टिविटीज में केजिफ्टू को प्रमोट करते हुए भी दिख रही है और वो फ्रीकुंटली केजिफ्टू के टीजर या पोस्ट या स्टोरीज डालती रहती है श्रीनी धी अभी अपने काफी टाइट शेडूर के वज़़से सोशल मीडिया थोड़ा अक्टिव नहीं है लेकिन वो जब भी सोशल मीडिया को टाइम देती है तब वो केजिफ्टू के बारे में लोगों को कनवे करना नहीं भूलती तो ये है केजिफ्टू की स्टार कास्ट की कुछ लेटिस्ट सोशल मीडिया अक्टिविटीज अगर आप और कोई नई अपडेट इन स्टार्स के बारे में जाना चाते हैं तो आप हमें अप्रोच कर सकते हैं इस मूवी के रिलीज प्रोसेस में आगे क्या होता है और ऐसी ही मूवी से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स के लिए फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजे बॉली ग्राड स्टूडियोज को मूवी के जिप टू की तो बात कुछ ऐसी है कि अभी कुछ दिनों पहले जब दोस्तों यश ने मुंबई में इस मूवी में उनके लुक को काफी पसंद किया और साथ ही मुंबई उनके घर के बहार फांस की काफी बड़ी भीड लग गई थी और दोस्तों ये भीड देखत इसका एक ताम्य अपीरेंस देखने को मिल सकता है और दोस्तों वो कोई और नहीं बल्कि अनुषका शक्ति हो सकती है और दोस्तों जरूर उनके होने से इस मूवी को काफी ज़्यादा ही होगा क्यूंकि अनुषका शक्ति टॉलिवर्ड की सबसे पेमिस और हाइस पेड़ में एक हैं और दोस्तों साथ इस मूवी में उनके होने से फांस और इंटरस्ट फिर्म के लिए और जादा बढ़ जाएगा वैसे वो हमें इस मूवी के पहले बाहु बली टू में भी प्रभास के साथ मज़र आ चुकी है और उनको फैंस ने कावी पसंद भी किया था उस मूवी में और दोस्तों इस की ये वैसे ही परफॉर्मेस एक बार फिर से हमें देखने को मल सकती है पर दोस्तों अभी इस संदी उसको लेकर कोई उफीशल स्टेट्मेंट सामने नहीं आई है पर ऐसा होने के चांसे लग रही है अगर हम बात करें कि आखिर कौन है वो फैमस बॉलिवुद सिंगर जो इस मूवी में कुछ सॉंग्स को गाते हुए नज़र आ सकते हैं दोस्तों कुछ खबरों के अनुसार इस मूवी में हमें शंकर महादेवन के अवाद सुनने को मिल सकती है और उनके सॉंग्स को केज अब 2 में सुनने के लिए हर कोई बेसबरी से इंतिजार कर रहा है पर दोस्तों अब यह देखने लायक होगा कि क्या फांस की दिमांड पूरी होगी या नहीं तो चलिए अब आप हमें कॉमें से बताइए कि आप कितने एक्साइट हैं अनुश्का शेक्टी को इस मूवी में देखने के लिए अन्दूस्तों अगैन इफ लाक दी लिए आप लोगेट शब्सक्राइब चानल बॉलिग्राद स्टूडियोज और तो आप सबका बहुत स्वादत हैं बॉलिग्राद स्टूडियोज में आपकी होस्त पंफुरी आज हम बात करने वाले हैं सबसे जादा मांग वाली फिल्म याने की KJWP 2 की जसमें बात करेंगे यषो के अंकाउंटर सीन की जस सीन में Sanjoy यानि की geograph यानि की रोकी और रमिका से इनकी सेना यानि बहुत सारी पुलिस जो कि रॉकी का फिल्म में एंकाउंटर करने के लिए शामिल होंगे सीन पर कहुंचने से पहले आपको बता दे कि प्रशाद नील की आने वाली फिल्म के जिस चैप्टर दू एक एक्शन स्रिलर फिल्म है चाहिए और कुछ ऐसा ही हुआ जब फिल्म में इंकाउंटर सीन की शूटिंग हो रही थी दरसल इस सीन को एनर्जी देने के लिए डिरेक्टर ने ये फैसर लेकी शूट में सब एक कुस्ट्रे को सच्च में मारें इसका परिणाम यह हुआ कि शूट के दौरान सभी को काफी फिल्म के डिरेक्टर प्रशांत ने इस सीन के बारे में कहा यह मज़ेदा सीन था याश और संजे इस सीन के एनर्जी को तराशने के लिए बेहद ओपन थे यह पहली बार हुआ जब याश और संजे का अमना सामना हुआ मैं इस सीन को वासिवक बनाना चाहता था इसलिए मुझे याश और संजे को यह आजादी देनी पड़ी कि वो एक दूसरे को मार सकते हैं बेशक अपने हाथों को थोड़ा ट्राइट करके वरना इन दोनों में इतनी एनर्जी थी कि एक दूसरे को अस्पताल भी पहुंच सकते थे अक्टर के तौर पर तोनों ने एक दूसरे पर भरोसा किया और हम यहां तक पहुंचने में सफल हुए यह एक लंबा सीन था और इसमें कई सारे एंगल जुड़े हुए थे उन एंगल में से एक एंगल रमीका सेन यानिकी रवीना टेंडन का भी जुड़ा था जो वो कैसे जाहिर है हमारी वीडियो देखकर तो जुड़े रहिए हमारे चानल के साथ सब्स्क्राइब कीजे बॉलिग्राइब स्टूडियोज को के जीएफ चाप्टर टू के साटलाइट राइट्स इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूगी हमारे इस वीडियो में तो लाज तक बने रहे हमारे साथ स्वागत है आपका बॉलिग्राइब स्टूडियोज में साउथ स्टार यश की सूपर हिट फिल्म के जीएफ चाप्टर वन के मेगा सक्सस के बाद फिल्म का सेकंड पार्ट यानि के जीएफ चाप्टर टू भी जल्द ही बड़े परदे पर रिलेज होने वाला है जी हाँ जब से इस बारे में अनाउंस्मेंट हुई है के जीएफ के फैंस तो मानोख खुशी से जूम ही उठे हैं के जीएफ चाप्टर टू के रिलीज के लिए साउथ बेस जीज चानल्स के साथ कुलाबरेशन किया गया है के जीएफ चाप्टर टू के साउथ साटलाइट ड्राइट जी कंणर, जी तेलगू, जी तामिल और जी मल्यालम को रिकॉर्ड कीमत पर बेचे गए हैं के जीएफ चाप्टर टू जब बनाई जा रही थी उस वक्त किसी ने उमीद नहीं किया था कि इस फिल्म को इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा, साथी इसकी साटलाइट ड्राइट इतने कडोरों में बिकेगी रौकी भाई यानिकी यश ने इस फिल्म के लिए 15 करोर रुपे चार्ज किये थे लेकिन रौकी भाई का कारेक्टर इतना जादा फेमस हुआ कि केजिएफ चाप्टर वन से जादा लोग रौकी भाई के कारेक्टर को आज भी याद करती हैं इसी से खुश होकर रौकी यानिकी यश को 15 करोर की जगे 30 करोर का चेक दिया गया अब फिल्म के सेकेंड सीक्वल के लिए भी यश डबल चार्ज कर रहे हैं यश के बाद इस फिल्म में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का है तो वो है बॉल वुड अबिनेता संजेदत का जी हाँ संजेदत इस अपकाविंग फिल्म में अधीरा का कारक्टर प्ले करने वाले हैं जो की एक नेगटिव कारक्टर होने वाला है और अपने इस किरदार के लिए संजेदत ने करीब 9 करोर रुपे लिये हैं इस फिल्म से काफी सारी उमीदे हैं दर्शकों को और साथी मेकर्स को भी हम उमीद करते हैं कि जिस तरीके से दर्शकों ने KGF के पहले भाग को प्यार दिया था उससे भी दुगुना प्यार KGF चाप्टर 2 को भी मिले KGF के पहले भाग को देखने के बाद ओडियंस के मन में कई तरीके के सवाल हैं सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर KGF पर राज किसका होगा। तो दोस्तों इन तमाम सवालों का जवाब आपको अपकमिंग फिल्म KGF 2 में मिल जाएगा, बस थोड़ा और अंतिजार और करना है। फिल्म को लेकर ओर्डियंस के बीच इतनी excitement and curiosity है कि शायद इसी वज़े से KGF के चाप्टर 2 के सेट लाइट राइज को इतने महेंगे तरज पर बेचा गया है। आप सभी कितने जादा उतसाहित हैं KGF चाप्टर 2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके सरूर बताएगा। अगर हम सभी इंडियन सिनमा में अब तक की टॉप successful of blockbuster films की बात करें तो काफी सारे iconic movies में ख्याल आता है। आपकी राय में कौन सी हो सकती है अब तक की सबसे commercially successful film हमें comment section में बताईए। एक super successful film जिसने अपनी film making में बावबली को भी पचार दिया वो है world famous कनड़ा movie KGF KGF एक blockbuster film है जिसने अपनी amazing film making से सबका दिल जीता। पर दोस्तों क्या हो सकती है KGF film की making के बारे में अंसुने किस से। इस वीरियो में हम आपको KGF movie से making से related कुछ interesting facts बताएंगे तो जुड़ रही है हमारे साथ। इस film की making पाँच अलग-अलग languages में हुई है कनड़ा, तमिल, मल्यालम, हिंदी और तेलगु। यही नहीं के KGF ऐसी पहली कनड़ा movie बनी जो पाकिस्तान में भी release हुई हो। तो आपको जानकर बहुत हैरानी होगी, इस film को बनने में पूरे चार साल का वक्त लगा था। गर हम film के last shot की बात करें तो film के last shot में हजार लोग थे। फिल्म के set के बारे में बात की जाए तो शूटिंग के दौरान, film का set दो बार भारी बारिश, strong winds के वज़े से गिर चुका था। इससे दोबारा rebuilt किया गया और शूटिंग resume हुई। फिल्म में काफी तरीके से special effects भी यूज हुए और फिल्म को special effects के लिए national award भी मिला था। चूट locations और set design में भी काफी details के साथ film makers ने काम किया। फिल्म का initial budget 80 करोड था पर फिल्म ने 250 करोड की कमाई की जिससे फिल्म को भारी amount में profit हुआ। फिल्म के set से लेके script तक हर चीज डिजाइन करने में पूरे तीन साल लग गए थे। दोस्तो आप हमें comment section में बताइए कि के जिफ के बारे में आपने जो इस वीडियो में सुना उसमें से क्या आपने पहले सुन रखा था और क्या बात आपको बिल्कुल खास लगी। अमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और जिफ टू को देख टाइम फांस को किस चीज का धियान रुपना चाहिए और क्यूंकि जिफ टू में कुछ चीजे नोट करने वाली हैं। इजिफ टू में क्या हो सकता है नाया। जिसका फर्स पार्ट बहुत ही successful हुआ था और दोस्तों दूसरे पार्ट से भी यही उमीद करी जा सकती है लेकिन इस मूवी के फर्स पार्ट में कुछ हैसे सीन्स हैं जिने दूसरे पार्ट में अगर दोबारा रिपीट करा जाए तो फांस उन्हें देख कर प्लीज इंफ और इसमें देखने के लिए मिलेंगे यश रवीना टनन सजदाद शीमिदी शाकी और दोस्तों और भी कई बड़े-बड़े सितारे दोस्तों यह मूवी ड्यूस की जाएगी विजय के द्वारा तो यह हैं इस मूवी के स्टार कास्टम क्रिव अब दोस्तों आजाते हैं इ KGF1 में ऐसे कहों से सोशियालोचिकल अनपीली मॉमेंस थे जिन्गों के इस अप्रमेंबल कुल भी रिपीट नहीं करा जाना चाहिए कहा जाए तो KGF1 बाके में ही एक अमेजिन मूवी थी लेकिन दोस्तों इस मूवी में दिखाए गए में लीड काफी जादा आलकोहॉल और सिक्रिट का कर्जम्शिन करता था जिसको देख कर जादो तो लोग अन स्पेशल यूथ पर असर कर सकता है इमाजिन करिए आप एक ऐसी मूवी को विटनेस कर रही है जो कि एक ब्लॉग बॉस्टर है जिसमें काफी कूल स्टार है वो स्टार बहुत जादर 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 जाए तो क्या आप उससे इंट्विंस नहीं हो जाएंगे इसका जवाब है हाँ दोस्तों क्या आजकल हर कोई शॉफ करना चाहता है आउन दोस्तो फूर डिखना चाहता है तो सम को ऐसे लगेगा कि ड्रिइंक ऑण स्मोक करने से हम शायद प्लॉट कर सकती हैं वैसे इंडीड रॉकी ड्रिंक और स्मोक करते हुए काफी कूल लगता था लेकिन दोस्तों प्लीज इसे लोग एक एंटेटेन्मेंट पीस की तरह ही ले और उसे इंप्लेंस होने की कोश्चिस बिल्कुल भी ना करें KGF मुवी कुछ अन्रिलिस्टिक स्ट्रीट फाइट सीक्वेंस भी तखाई गए थे जिनको दोस्तों लोग एथिकली इंकरेक्ट करें सकते हैं इसी बात पर अपने टेम पर डूस कर देना मुवी के फाइट सिंज को पॉस्नली ट्राय करने से फैंस को बचना चाहिए बले ही मुवी में ऐसे पाइट सिंज दिखाए जाते हैं लेकिन दोस्तों ये सब एक्सपर्ट की सुपरवेजिन के अंडेम होते हैं कि वूट को ये चीज समझनी चाहिए और ऐसे सिंज को कॉपिन नहीं करना चाहिए दोस्तों ये है कुछ चीजे जो कि मोस्त रबाबनी केजिएप्टू में भी सामने आ सकती हैं लेकिन हमें जैसे पहले भी बोला है कि दोस्तों फांस पर इन सीज को देख पर इंफुल्स नहीं होना चाहिए और दोस्तों इस मूवी को जी भर कर अपने सपोर्ट देना है केजिफ टू वैसे एक बहुत सारी नए करेक्टर से और बहुत भी बड़ा प्लॉट ट्विस्ट खुद मिले कर आ रही है जिसे फैंस देखने के लिए काफे एक्साइटिद है फैंस देखेडा श्रीवी शेटी को रॉकी के नाम से फिल्म की पॉपुलारिटी ने फिल्म से जोड़े कलाकारों की जिन्दगी कैसे बदर डारी क्या केजिफ का न्यू सिंगल जल्दी रिलीज होगा रॉकिंग स्टार यश अभुनित के जिफ चाप्टर टू बहुपुतिक्षद फिल्मों में से एक है के जिफ चाप्टर वन भारती सिनवाती सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बंगर उगरी है और ऐसे उभुरी की तीन साल बाद आज भी लोग के लवों पर रॉकी भाई का नाम जन्ता है और यश और शी निशटी की मुख्य जोडी सहित इससे जोड़े अभिने ताज रात और आज स्टार्डम की और बढ़ गए नमस्तार दोस्तों स्वागते आप समी का बॉलिवराद टूडियोर में मैं हूँ आपकी होस्त और दोस्त शोती और आज लेकरा हुट दारेक्ट प्रशान्त नील की अपकमिक फिल्म के दिये चाप्टर टू से जोड़ी हुई कुछ इंट्रेस्टिक बात है यश को बियर्ड ओय से लेकर घाडियों और दूस्ती अपिरोल्स का ब्राण्ड मैस्टर बना दिया गया तो अपी डेबियों सही वागा ही पाने वाली श्रीदी को तमल सूपस्टाओं विक्रण के साथ नेक्स्ट फूम बिली दोनों ही नेताओं को रौकी भाई और रिना देशाई के उनके च्छित्रत के लिए प्यार किया गया था पैंसको य्श्राव श्रीदी के बीच जबर दस्केह मसृक काफी पसंड आ रही है रॉकी भाई और रीना ने साई की रूप में दोनों के वीच हुई प्यार भाई नोजों में दर्शकों का तिल जीतिया फैंक दोनों को फिर से बड़ी परड़ी पर देखने का वे सब्रीज इंतजार कर रहे है के दिनमाता हुने प्रिश्टे साल के जीप चाप्टर तू से श्री नीदी का फर्स लुप उनके जनदिर पर शेयर किया था तो से काफी पसंद किया गया था के जीप के नितेशक प्रशान के लिए टूइट किया क्या प्यार अप्रूर था हमारी दीना श्री नीदी को जनदिर की बहुत बहुत छुप काम दा है हैस्टाइग हैपीबर्ड़ेश्री धिशटी हैस्टाइग के जीए चाप्टर तू कस्वीर में श्री नीदी को सुन के पहली भाग में अपने शांदार वेस्टेन लूप से अलग दी सी लुप में देखा जा सकता है वो काले और बोलिन रंकल लेंगा पहने नजर आ रही है और उनके बाल कंधी तक नजर आए इसके फैन्स को इस साल शिनिधी के कायटर के बारे में नहीं अम्डेट के उमीर है हलाकि निर्माताओ ने केवर शिनिधी के एक तस्वीर शेयर की और इसे कैप्शन दिया हमारी दी ना शिनिधी शेटी को चलने की बहुत गौशब काम ना है इस बीच फैन्स अभी भी शिनिधी के फर्स लुक को लेकर ओवर्वेल्म्ट है और लगतार पोस्टर पर कॉमेंट कर रहे है फैन्स का गहना है कि रौकी भाई के बोर्श रचाएंगे जब वो अपनी गुर्फिन को देखेंगे उनके दिल का क्या होगा ये सोशेवारी बात है पोस्टर पर एक फैन ने लेका अब हमारे रौकी भाई का क्या होगा वहीं एक अन्ने फैन ने कॉमेंट किया क्या हम रीन और रौकी के बीच यूगल गीत के उमीद कर सकते हैं कंड़ ओरिजिन की फिल्म केजिफ चाप्टर वान ने देश के विभिन राज़र में लैंगविज और कल्चरल बारियर्स कुछ तोड़ते हुए फिल्म फ्रेमियों को मैसमराइज कर दिया केजिफ बंग की निर्माताओं ने कंड़ में केजिफ के लिए दीवान री जंगल की आग तरफ पेलने के बाद फिल्म को अन्य भाशाओं में डब करना पसंद किया फैंज आग की लब्टों को जला रहे हैं जुसका अंदाजा केजिफ चाप्टर वन की बढ़ती फ्रत्यशन से लगाया जा सकता है ब्रॉकिंग स्टार याश जो नौट इंडियन में तनी पॉपिलर नहीं थे अब इननी वेल्ट में भी एक घरेलू नाम बन गए हैं के जिफ चाप्टर वन के साथ वो पॉपिलारिटी बड़ी और उसकी बीवानगी ने सीमाओं को पार कर लिया जोकि निर्माताओं द्वारा अधिकारेक्ट टीजर को रूलीज करने के बाद क्लिया है और अब तक इसने कई वर्ड वोर्ड रिकॉर्ड भी तोड़े हैं ये सिर्फ यश ही नहीं थे लेक अखर्ड देशक्रशांत नील, गड़ोड और कई अन्य पात्रों ने भी बड़े लेवल पर पॉपिलारिटी हासल की है कहां माइक्रो सीक्वेंस, वेरी एनेटरिटिक आक्शन, बाग्राउंड स्पोर, गाने, सभी भाशाओं में यूनीक है, स्टाइल और ग्रूमिंग स्टाइल, कॉस्ट्यूम्स और शूटिंग स्थार और अन्य सभी चीज़े काफी दमदार थी ये कहना गलत नहीं होगा थी केजिए वण का कल्ट क्लासिक बन रही है और रॉकिंग स्टार केजिफ चाप्ट टू के साथ वर्ल्ज वाइड अपनी चाप चोड़ने की रापर है जो 14 अपरें 2022 को रुलीज होने वाली है अगर रिपोर्स की मारें तो मेकर्स जल से जल केजिफ चाप्ट टू के पहले सिंगल की घोशना करेंगे केजिफ की संहीत की दुमिया में रॉकी भाई के साथ सवाली करने के लिए फैन्स काफी उटसा है अब देखना काफी बिल्जस होगा क्या होने वाला है केजिफ टू का क्लाइमिक्स इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवन स्वागत है आपका बॉलीग्राथ स्टूडियोज में दोस्तों आज एक बार फिर बात करने वाले हैं फिल्म केजिफ के अपकमिंग चाप्टर यानि की चाप्टर टू के बारे में जैसे कि आप सबको पता ही है कि KGF चाप्टर वन 2018 में रिलीज हुई थी और वर्ल्ड वाइड एक ब्लॉक्बस्टर फिल्म साबित हुई थी यही रीजन है कि इसका चाप्टर टू सभी अपकमिंग मूवीज के लिस्ट में most anticipated है इस फिल्म से साउथ फिल्म इंडस्टरी के after यश को भी cinematic फैन से काफी recognition मिली और अब उनके गिंती एक raging superstar के तौर पर की जाती है तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म KGF 2 के shooting locations के बारे में जब से KGF chapter 1 रिलीज हुई और खबरे आई कि KGF chapter 2 भी जल्धी आने वाली है सभी fans के मन में एक ही सवाल था कि आखिर कौन सी है वो location जहां पर KGF 2 की shooting चिल रही है तो आपको बता दे मार्श 2019 में ही फिल्म का पहला shooting sequence हाइदराबाद में shoot किया गया था जो अगले कुछ महिनों तक चला लेकिन उसके बाद मार्श 2020 में ही COVID-19 के lockdown की वज़े से सिरोग दिया गया और उसके कुछ ही महिनों बाद यानि August 2020 में Bangalore के कटिवारा studio में एक फिल्म को resume किया गया Bangalore के famous कुलार गोल्ड फिल्ड में भी फिल्म के कुछ important scenes की shooting हुई है KGF2 के shooting locations का सबसे बड़ा highlight पार था गोवा का दूद सागर waterfall जी हाँ इस जगे पर यर्ष के कुछ धमाकिदार action stunts की shooting हुई है और जो इस फिल्म के सबसे amazing action sequence के तोर पर माना जा रहा है जी हाँ बता दे दूद सागर waterfall इंडिया की सबसे खूप सूरत और exotic locations में से एक है और उस location पर shoot किया गया है यश का खतरनात action stand कितना thrilling होने वाला है हम इस बात का अंदाजा सिर्फ बातों से ही लगा सकते हैं जल्धी film release होने वाली है हम जानते हैं आप सभी सबकमिंग film के लिए बेहद उत्सुख है दोस्तों किसी भी film का सबसे important part होता है film का climax especially जब film एक action thriller हो इसलिए filmmakers कभी अपनी film के climax को reveal नहीं करना चाहते लेकिन मज़े की बात तो ये है कि हम आपको KGF2 के climax की कुछ खास बात है बताने जा रहे हैं बता दे film के climax की shooting के लिए एक super expensive set का arrangement किया गया और set को हाइदराबाद के रामोजी राउ film city में लगाया गया climax के sequence का ये main scene यश और संजेदत के बीच एक दमदार action stunt पर based रहने वाला है माना जा रहा है कि ये action sequence इंडियर फिल्म इंडस्ट्री के आज तक सबसे expensive action sequence होने वाला है जो हुआ कई में audience को surprise कर देगा आप सभी कितने excited है KGF2 के लिए हमें नीचे comment करके जरूर बताए पार्ट 2 में होगा सब कुछ दो गुना कहां पहुँचे छुटिया मनाने यश और क्या कारणामा कर दिखाया जॉकिंग स्टार ने नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का बॉलिगराथ स्टूरियोज में मैं हूँ आपकी host दोस्ट शुती Without a doubt KGF1 की शानदार सफलता के बाद याश वर्ल्ड वाल्ट अपील के साथ एक स्टार बन गए प्रीकुल की सफलता के बाद उनकी अपकामिंग पॉपलर फ्लिक के लिए आक्टर को निर्माताओं से एक बड़ी राशी मिल रही है इससे पहले कि हम आपको सीकुल के बारे में कुछ बताएं हम आपको बता दे कि 2018 में रूलीज होए पहले भाग के लिए भीनेता को कितना भुकतान किया गया था केजिए चाप्टर वन उम्मीद से कहीं ज्यादा बड़ी सफलता थी खास कर इसके हिंदी अडाप्टेशन में बेशक यश्च के प्रदर्शन ने भीड को आकशित किया लेकिन ये सिर्फ सा प्रदर्शन के बात किया गया था अब सीक्वल पर आते हुए निर्माता उन्हें केजिए चाप्टर टू के लिए यश्च को तीस करण रोपए की भारी राशी दी है और ये पहले भाग से तुलना में दोंगना है इतना ही नहीं वे रॉकिंग स्टार को एक थीए भास अभिनेता फल्म सलार में व्यस्ति है और अलु अरजन और जूनी नील की पहली फिल्म उग्रम थी जिसकी फलता के बाद इसका अगस्तिया नाम से सीकुल बनाया गया नए रिपोर्टर के नुसार के जिस्टार यश अपनी पतनी राधिका पंडित के साथ दुबाई गए हुए है और कुछ कॉलिटी टाइम बिता रहे हैं अपने मेजबानों के साथ अभिनेता की कई तस्वीरे सोचल मीडिया प्लाटफार्म पर वाइरल हो रहे हैं वेकिशन पिक्स के अलावा एक वीडियो वाइरल हुआ इसमें यश एक शेरनी को खाना खिलाते नजर आ रहे हैं शेर से मिल रहा है इस पर फैंस कॉमेंट करते नजर आए फैंस नामों की चिंता की ये बिना निडर होकर जंगल में घूंता है के जिस्टार फोब्स मैगजीन के कवर पर डिस्प्ले होने वाले पहली कनड भी नेता बन गई है अधिकान समय हम केवल बोगले वोच सितारों को ही कवर पिक्चर के शोबा बढ़ाते हुए देखते हैं इसल सबसे बड़ी सितारे के लिए एक टोस देते हैं वो जिन्हों ने पूरे भारत में पॉपिलारिटी गेंगी है यश यश संजयदत रवीनाटन नर्शीन दी शेटी अभिनित के जिफ टाप्टर टू पो चॉदर अप्रेल 2022 को रिलीज होने वाली है यश संजयदत के साथ भिटे में दिखाए देंगे तो वोले नभीरा का किंदान ने भा रहे हैं इसके राबार रवीना को भारत की प्रधान का सर्प्राइज फॉर संज के जिफ टू स्टार यश प्रशांत नील की के जिफ फ्रंशाइजी की बतौलत पान इंडिया लोग प्रियाता को हासल किया है पहले इंस्टॉल्मेंट की ही उच सक्सेस में दूसरी इंस्टॉल्मेंट को और भी बड़ा बना दिया है और कई ल रॉकिंग स्टार यश की नई अचीवमेंट के बारे में रॉकिंग स्टार यश की बढ़ती पॉपल्लारिटी ने उन्हें सौब भाग्य दिलाया है फेमस मैगजीन फॉर्ब्स में फीचर होने का आपको बता दें फॉर्ब्स मैगजीन हफते में दो बार शपती है और अक इडिशन को एक एंटोटीनमेंट तच दे रहे हैं लेकिन ये जानकर खुशी होती है कि उन्होंने साउथ इंडिया में चार इंडस्ट्री तेल्गू, तमिल, मलियालम और कन्नेड में सुर्खियों को सेमित कर दिया है जैसे कि बहारत इस वार फॉप्स पर साउथ से इमनी प्राउट मोमेंट है आपको बता दें रॉकिंग स्टार इश साउथ इंडस्ट्री के पहले ऐसे सेलेबरिटी है जो इस लिस्ट में शामिल हुए है यानि कि फी इस वर्स एवर सेलेबरिटी फ्रम साउथ जो की फॉप्स मैगजीन में फीचर हुए है और मसी की बात तो य प्राउट के साथ वाइरल भी हो गई है आक्टर ने एक ब्लैक कलर के सूट में स्टाइलिश लुक दिया है जहां उनकी थिक बियर्ट उनके लुक को और भी ज्यादा अट्रैक्टिव बना रही है वहीं में सीधे क्यामरे में देख रहे हैं जो किसी भी लेड़ी को उनके प्रती अट्रैक्ट कर सकती है फॉब्स की कवर मैगजीन पर पोस देना कोई एजी काम नहीं है और ये उनकी पॉपलारिटी के प्रमान के रूप में कार्या करता है इस बीच उनकी बेटी अमीरा के साथ उनकी रीसिंट पिक्चर्स में सोशल मीडिया पर धूम अजा दी है अभी नेटा को बहु प्रतिक्षित फिल्म केज एफ टो की रिलीस का इंतिजार है खाल ही में मेकर्स में वैंगलोर में एक एक्शन सीम शूट करने की बात कही है ये फिल्म इसी साथ रिलीस होने वाली थी लेकिन अपडेट बढ़ा कर 14 एपरिल 2022 कर दी है आज के इस वीड क्यों जबर्दस्ती की एच संजदत ने केज एफ टू के आक्शन सीमस तो खुद परफॉर्म स्वागत है आप सभी का बॉलिगराद स्टूडियोज में जहां हम आपको देते हैं बॉयवर्ड और उसे जुड़े सभी लेटेस्ट और दुचस्त खबरे और दोस्तो आजम बात कर रहे हैं फिर्म केज एफ टू की और मैं हूँ आपके साथ हनुशकत यागी संजड़त ने कीजिए चाप्टर टू में अपने किर्दार अधीरा के बारे में बात करते हुए कहा अधीरा मेरे दौरा निभाया अब तक का सबसे प्रेजी किर्दार है ये वाइकिंग से प्रेरित निदर्वी शाली और निर्मम है अधीरा बनने के लिए बहुत सारी शा अधीर खराब्ती और यही करते हुए फर्म के मेंकर्स नोने बोडी डबल का स्जेशन दिया था लेकिन संजदट ने इससे साफ इंकार कर दिया संजदट ने फर्म में खुद अपने अक्शन सीक्वेंस किये हैं और वो अक्षर अपने फिल्मों में अपने आक्शन सीन्स सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों आक्षिन से भरपूर फिल्म के बारे में बात करते हुए समझेदार ने कहा फिल्म के चाप्टर वन का सीकुल है इसलिए आप वो सब और उससे अधिक की मीट कर सकते हैं फिल्म मेरा फेस आफ है जो निश्चित रूप से बहुत मसिदार था बहुत सारे प्रॉप्स का स्तमाल किया गया है और सीकुल्स के खुब सूरुकी से एक कोरिग्राफ भी किया गया है फिल्म मेर पूर मातरम है और इसके अलावा मैं चाहता हूँ कि बिना ज्यादा कुछ कहे ओडिन्स फिल्म में आक्षिन का मसा ले सके दोस्तों टीजर में प्रॉप में रवीना टंडन को देखा जा सता है वही संजदत अधीरा के लुक में नजर आ रही है दोस्तों होमले फिल्म स्ने इस टीजर को रिलीस किया है और टीजर को जारी करते हुए उन्होंने कहा कि एकसले इंटेटीन्मेंट और ए एक फिल्म को इस साल सिनमा घरों म के जे फ्रैप्टिटी को लिंदी में परसुख करते हुए बेहत खुशी महिसीस हो रही है रवीना टंडन कहती है कि मैंने हमेशा साउच से फिल्मों का आनंद लिया है और उन्हें ये फिल्मे करना बेहत पसंद है मुझे दूसरे राज्यू से भी सिनमा करना पसंद है और पागे कहती है कि मैं करनर सिनमा में दक्षन भारत में और करनर सिनमा में बहुत अधिक काम करने के लिए उच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शाहिए आप लोगे नहीं वीडियो के साथ तब तक बने रही है हमारे साथ और देखते रहिए बॉलिग्राफ वीडियो मैं सोनिका जार दोस्तों केजिए चैप्टर टू का वेट इतना जादा कर लिया है कि अब रहा नहीं जाता क्योंकि लगातार रिलीस डेट भी सामने आती रही 16 जुलाई को कहा गया कि 2021 को यह रिलीस हो जाएगी यह रिलीस नहीं हुए कोवीड के कारण लेकिन अ जीरो जैसी फिल्म शारू खान की फिल्म को टक कर भी आगे निकल गई तो आप सोचिए कितना सैमिना रखती थी केजी अब अपने आप में अब आपको बता दे कि रिलीस डेट कंफर्म हो चुकी है पहले 16 जुलाई 2021 को यह फिल्म रिलीस होनी थी आप 16 जुलाई 2022 को इस फ इस फिल्म को रिलीस होना है और बहुत कुछ खास होने वाला है इस फिल्म में तो दोस्तों आप कुरसी की पेटी बान दीजिए क्योंकि फाइनली KGF चाप्टर 2 रिलीस होने जारी है वही प्रभास की डेब्यू करनर फिल्म सालार भी 14 अपरिल 2022 को रिलीस होगी वैसे दोनों फिल्म में एक दूसरे से बिल्कुल अलग है लेकिन दोनों फिल्मों में एक और बात कॉमन है रिलीसिंग डेट के अलावा हालगी में प्रशानी ने ट्वीट पर फैंस को इंफॉर्म किया कि म्यूजिशन रभी बसरूर KGF चाप्टर 2 और सालार दोनों के लिए संगीत तयार करेंगे उन्होंने रभी के साथ एक तस्वीर शेयर की और लिखा one and only place जहां KGF चाप्टर 2 और सालार एक दूसरी को क्रॉस कर सकती है वो एक बसरूर रभी स्टूडियो खुच जादुकर के साथ संगीत पर काम करना एक बहतरीन experience रहा खेर KGF फैंस के लिए खबर काफी रोमांचक है क्योंकि उन्होंने फिल्म KGF चाप्टर 1 में अपने संगीत से उन्हें प्रभावित किया है इसलिए दर्शक सालार और KGF 2 में उनसे उसी तरह की जादू की उम्मीद कर रहे है वही प्रशाद नील के सबसे anticipated फिल्म KGF 2 में संजैदत, रवीना, टंडन, शीनिदी, शेटी, प्रकाश राज, अनंत, नाग और अन्यदी प्रमक भूमिकाओं में है दोसरी और सालार में शुरूती हस अनोखे भूमिका में है फिल्म कर नड़, तेलगू, तमिल, मलियालम और हिंदी में रिलीज होगी सालार का पहला schedule पहले ही पूरा हो चुका है और अब निर्माता जल्दी shooting फिर से शुरू करने की योजना बना रहे है वहीं पता चला है कि डिरेक्टर प्रिशान नील ने यश को सालार और KGF दोनों की स्क्रिप्ट एक साथ सुनाई थी लेकिन यश ने सालार की जगा KGF को चुना इसलिए प्रिशान ने स्क्रिप्ट में कुछ बदलाफ किये और वही स्क्रिप्रभास को सुनाई उनके नरेशन के बाद बाहुबली स्टार ने फिल्म को अपनी मंजूरी दे दी निर्माताओं ने फिल्म के डिस्टिब्यूशन राइज के लिए 90 करोड रुपे दिया है ऐसा कहा जा रहा है कि टीम यश्ट टारर द्वारा किये गई किसी भी नुकसान के लिए सालार को कंपनसेट मीडियूम के रूप में इस्तमाल करके केजी अफ चैप्टर टू के साथ एक बिक अपोचुनिटी के लिए तयार है हाला कि फिल्म की पहली किष्ट ने विशेश रूप से साउथ इंडिया में धूम मता दी थी लेकिन इसके दूसरे भाग का बिजनस अब तक इंप्रेसिव नहीं रहा है और इसके लुकसान को भढ़ने के लिए प्रभास के फैंटेसी का इस्तमाल किया जा रहा है जो लोग अंचान है उनको बता दे दोनों फिल्म में विजय किरंगंदूर द्वारा उनकी प्रडक्शन बैनर होम बली फिल्म के तहट सपोर्टेड है इधियान दिया जाना चाहिए कि हाल ही में अफवाहे थी कि पॉपलर फिल्म प्रड्यूसर दिल राजू ने यह स्टारर के डिस्टिबूशन राइज पहले ही खरीद लिये है सोशल मीडिया पर इस ख़बर के वाइरल होने के साथ केवल उसी के बारे में एक उफिशल कॉन्फरमेशन से तलगू राजियो में केजी अफ चाप्टर टू के बिजनस को क्लीन चिट मिला है रौकी भाई के रूप में यश अभिनत केजी नइफ चाप्टर वन को वे भारत में रिलीज करने की जोरदार रिक्वेस्ट और प्रपोजल रखा और उनका इंट्यूशन गलत नहीं साबित हुआ नए दोर में टॉलिवूट सूपरस्टार प्रभास की बाहुबली सीरीज के बाद केजी अफ चाप्टर वन देश भर में सबसे सफल फिल्म बन गई ये भी उम्मीद की जाती है कि 14 अप्रेल 2021 को रिलीज होने वाली केजी अफ चाप्टर टू भारतिय फिल्म इंडिस्ट्री में कई अन्य रिकॉर्ड तोड़ देगी क्योंकि ऑफिशल टीजर ने पहले ही दुनिया भर के कई रिकॉर्ड तोड़े है एक इंटर्व्यू में रॉकिंग स्टार ने कहा जब पहली बार अपनोंने मेकर्स दो फिल्म पान इंडिया रिलीज करने का प्रोपोजल दिया कि भारी सफलता के बाद भारत भर के डिस्ट्रिब्यूटर्स डिस्ट्रिबूशन राइट्स हासी करने के लिए आपस में भिड़ गए यश ने अपने 13 साल की करियर में कई ब्लॉक्बस्टर फिल्मों के साथ पहले ही एक फान्डम इस्टैबलिश कर लिया है रॉकिंग स्टार ने 2018 में केजिय अफ चैप्टर 1 की रिलीस के साथ अपनी स्कोप और रीच को और बढ़ाया अब तक फैंज अची तरह से जानते हैं कि यश रॉकिंग स्टार का स्क्रीन नाम है जबकि उनका ओरिजिनल नाम नवीन कुमार गॉड़ा है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कंणड आक्टर ने यश को अपने स्क्रीन नाम के रूप में रखने का ओप्शन क्यू चुना मुक्य किरदार के रूप में उनकी पहली फिल्म रॉकी थी, जो उनकी पहली हिट फिल्म भी थी, जो उसकी बाद एक्टर ने कभी बीछे मुनकर नहीं देखा और फिल्मों में मुक्य किरदार के रूप में अबिनाय किया, और अब वो South Indian industry के one of the most prominent actors के रूप में एख है नवीन गोड़ा और वियश को तो कुछ अन्य फैंसी नामों के साथ अतना नाम बदलने का सजाओ दिया गया था तब आक्टर ने फिल्म इंडिस्ट्री के लिए अपने असली नाम की जगा अपने बच्पन का नाम यश रखने का फैसला किया यश को उसके दोस भी टाइगर कहकर बुलाते थे यश की मच अंटिसपेटड फिल्म केजेएफटू अगली साल 14 अप्रेल 2022 के लिए रीश रियूल की गई है तब तक फैंस को इंतजार करना होगा मॉंस्टर रॉकी भाई की दहार के लिए वहीं आप सुनके ने कितने एक्साइटेड हैं हमें कॉमन बॉक्स में जरूर बताइए वीडियो का लाइक को शेर करिए साधी चालन को सब्सक्राइब करना ना भूलिए किन महिंगी चीजों का शोग रखते हैं संजय रियल लाइफ में क्यों बॉलिवुट के पहले अमीर बने संजय रियल को बरकरार रखा जाएगा और हो गए होंगे ना केजी रियल के बारे में सुन सुन कर तो भी यही सुनना है लेकिन आज हम केजी फ्टू की कहानिया कास्ट की नहीं बलकि उसके खलनायक यानी संजय की अमीरी को आपके सामने लाएंगे तो बता दे कि बॉलिवुट में कई ऐसे सलेब्रिटीज हैं जिने महंगी चीजों का क्रेज होता है और यहां के खलनायक यानी संजय दद भी उन्हीं में से एक है संजय दद ने हमेशा ही अपने आक्टिंग से दर्शकों का दिल जीता है हाला कि उनकी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ पोस्नल लाइफ भी हमेशा सूर्खियों में रही है लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि वो बॉलवुड में सबसे महंगे आक्टर है यही वज़ा है कि वो एक्सपेंसिव चीजों को खरीदना तो पसंद करते ही है साथ ही उन्हें अपनी पत्नी को गिफ्ट में भी देते हैं सौ करोर का बंगला जिसे मान्यता ने लेने से मना कर दिया था साथ ही संजय ने अपनी पत्नी को कुछ बहुत महंगी चीज़े गिफ्ट की है बॉलवुड स्टार्स का गाड़ियों के लिए प्यार तो सभी जानते हैं KGF-2 का अधीरा भी कार और बाइकों के काफी शौक रखते हैं और वो लेक्सस SUV, मर्सिडीज बेंज M-Class, एक पॉश SUV और एक टोयोटा लेंग क्रूजर के मालिक है इसके अलावा उन्होंने मान्यता दथ को एक रॉल्स रॉयास घोस्ट की थी ये कार जर्मन ऑटो मेकर की टॉप अफ दे लाइन मॉडल थी जिसे संजय डेली रूटीन में यूज करते हैं बता दे केजी अफ टू में जिस पैसे की होड में यश और संजय दत में मारा मारी होगी वो बॉलेवुड के सबसे अमीर स्टार्ज में से एक है उनकी वोड्रोब में एक तेलुआ प्रिंट वाली रूलेक्स घड़ी है जिस पर जमकदार हाथों के साथ आठ डाइमेंड डायल है और उस पर डाइमेंड ओवर मार्क है इसकी कीमत करी 33 लाक रुपे है बता दे कि संझेदत के पास लूंबई की इंपीरियल हाइट्स में कई सारे फ्लाइच है संझेदत और मान्यतादत का घर बैंडरा के पाली हिल में है जिसे बड़ी ही खुबसूरती से डिजाइन किया गया है संजय दाथ अपने दिवंगत माता पिता नर्गेस और सुनील दद के बहुत करीब है और घर में उनके मौजूदकी का एहसास पाने के लिए दिवारों पर हर जगा उनकी तस्वीरे लगाई गई है इकरा और शहरान की ब्लाक और वाइट दस्वीरे उनके घर के कई कोनों में भी दिखाई जा सकती है सैयुक्त अरब अमिरेट्स के लिए गोल्ड वीजा पाने के बाद संजय दद्रेकिस्तान अमिरेट्स में अपने नए घर में रह रहे है संजय बॉलबुट के पहले आग्टर है जो है दुबाई का गोल्ड वीजा मिला है इसी रोयाल्टी को बरकरार रखते हुए केजी एफटू में अधीरा का रूल संजय को दिया गया ताकि फिस शान से वो रियोल लाइफ में जीते हैं वही शान से वो फिल्म में भी जीए तो आपको क्या लगता है कि अधीरा की रोयाल्टी केजी एफटू में बरकरार रहेगी जो शान से वो रियोल लाइफ में रहते हैं, क्या फिल्म में उसी शान के साथ जस्टिफाई किया जाएगा? हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा. जरूर बताएगा जरूर बताएगा जरूर बताएगा? यह बदलाव जो कि Gray Shades के किरदारों को निंभाना शुरू किया। जहाँ मेरा किरदार भोला था लेकिन आखिर कार मैंने डाक किरदारों को निभाना जीका। मैं कभी भी सीखने से मना नहीं किया। यह बहुत अच्छी बात है विशेश रूप से उटीटी प्लाटफॉर्मों के आने से ऐसा करने और तलाशने के लिए बहुत कुछ है और मैं KGF 2 में ऐसा किर्दार निभाने के लिए काफी हुच्छुक हो KGF Chapter 2 फिल्म में रवीना तंदन का लोग उनके जनम दिन 26 सक्टूबर 2020 को सामने आया था और संजयदत का लोग उनके 60 जनम दिन 29 जिलाई 2019 को जारी किया आया था और लोगों ने रवीना का लोग काफी पसंद किया था फिल्म के डारेक्टर प्रशांत नील ने अपने इंस्टेग्राम पर कुछ तस्वीरे शेयर किये इस पोस्ट के जरियरों ने KGF Chapter 2 की डबिंग शुरूर होने की बात कही है उन्होंने डबिंग स्टूडियो से यश के साथ एक तस्वीर ट्विटर पर भी शेयर की है एक यात्रा अच्छी शुरुवात के साथ जिसका कोई अंत नहीं है लोग यश के जल्बे देखने के लिए हमेशा उचसाहित रहते हैं और इसलिए भी KGF के तीसरे भाग के लिए लोग उचसाहित है KGF फिल्म में यश की फिल्मी करियर को नहीं उचाहियों तक पहुचा दिया है यश फैंस के बीच रॉकिंग स्टार के नाम से भी काफी पॉपिलर है यश का असली नाम नमीन कुमार गोडा है उन्होंने बहुत कम समय में ही कन्नत सिनिमा में अपनी पहुचान बना ली है अलाकि यश को सबसे ज्यादा लोग प्रिया ताउन की फिल्म KGF चाप्टर वन से मिली आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंदाई हो तो इसे लाइक शेर और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बलकूल ना भूले और हम फिर आजर होंगे आपके मन पसंदीदा सितारों से जुई हुई एक बहुत इंट्रेस्टिंग खबर को ले रिलीस को लेकर क्या है उठा पटक क्या दिवाली पर फोड़ेंगे बंब याश हलो दोस्तो नमस्कार स्वागत आप सभी का बॉलिग्राथ स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ निश्कात यागी करनर सूपरस्टार यश के फिर्म केजी इफ चाप्टर टू इसी साल 16 जुलाई को रिलीस होने वाली थी लेकिन कोरोना की दूसरी लेहर के कारण हैसान नहीं हो सका तब से ही लोग दोस्तो इस फिर्म की दूसरी रिलीस डेट का बेस सब्री से इंतिजार कर रहे हैं उन्ही रिलीस डिले का ये ये पातिकार्ण से जोहार नहीं बलकि बाकी भी क्या नहीं हैं दोस्तों बता दो कि करोना की कारण फंप को सनेमा होल नहीं रिलीस करना मुश्टिल हो रहा है और OTT पर कोई रिलीज करना नहीं चाह रहा इसी बात को लेकर दोस्तों यश भी अड़े हुए हैं कि रिलीज OTT पर नहीं करेंगे चाहें रिलीज में कितना ही लेट क्यों न हो जाए लेकिन यश क्यों अड़े हैं इस बात पर तो दोस्तों बता दे कि KJV2 की जो कि एक फिल्म की थीम है फिल्म में आक्शन सीन का मज़़ सिर्व बड़ी स्क्रीन पर ही लिया जा सकता है जब यश अर्श संजे के आक्शन सीन पर ठीएटर में तालिया बजेंगी और ये तालिया जब नियूस बनकर अकबारों में चपेगी तो उससे ज़दर खुशी एक आर्टिस के लिए नहीं हो सकती है शायद दोस्तों इसी तरह की वावाई के दलालच में यश अपनी पिच्चर के लिए हर नुकसान को जेलने के लिए तैयार है बता दे कि सुनने में तो ये भी आ रहा है कि किसी वेमस OTT प्लाटकॉम्स ने इस फिर्म को खरीदने के लिए दो सो पचीस करोर का ओफर भी दिया था लेकिन दोस्तों साउथ के सूपरस्टार ने इतने बड़े ओफर को में टुकरा दिया यंष्च आते हैं कि उनकी ये फल्म के वग झेटर पर ही रिलीज हो केजी अफ टूकी जब से घूशना हुई थी तब से ही फांसिस का बेस सब्रिस इन्पषार कर रहे हैं तो ऐजरे में यंष्च आते हैं उनकी फ़ल्म उनकी फांस के वग झेटरस में ही देखे तो दोस्तो अपनी स्राय के बारे में यश ने अपनी फिल्म के निर्मादाव को भी बताया और वो भी उनकी इस बात कर समर्धन करते हैं के जिफ चाप्टर टू की बात करें तो इसमें श्रीमिदी शेटी, संजेदक और रवीना टंडन पहले पार्ट के एकसाइटमेंट और आक्शन को नेक्स्ट लेवर पर ले जाते देखे जाएंगे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या इंतिजार करते करते बहुत जादा देर हो जाएंग? अच्छी पुमार, डामया कृष्णन और आधी में लीड में, KGF में लीक कंडनर तमिल, तेलिगु, मल्यालम और हिंदी भाषाओं में रिलीस हुई थी, तमन्ना माटिया KGF में एक स्पेशल रोल में नज़राई थी, फिल्म एक पीरियड ड्रामा है, जो करनाटक के गोलर एलिया में सोने के खन और इससे चलाने वाले माटिया के इभिहाद का पता लगाती है, आपको बता दें कि KGF काफी पहचान बना चुकी है, और जाने माने स्टार यश की फिल्म का भी टीजर लॉंच किया जा चुका है, इसमें कुछ सीन पहले पार्ट के हैं और जो उसमें दिखाए गए थी, वहिए अगर आगे बात की जाए तो आगे चीजों में यश का स्टाइल देखने को मिलेगा वहिए अभी टीजर में संजेदत के लुक को नहीं बताया गया है, उनके बैक साइड को दिखाया गया है, जिसने कलवार पकड़े हुए देखे गया है, अगर दोनों फिल्म के विलन की बात की जाए तो पहली तिल्ब में गरूर का किरदार अविनिता रामचंदर राजवुन निभाया था, जब भी बैक पीन पर दिखाई देते हैं, तो उनके खतरनाग तरीके ओडियन के लॉक्ते खड़े कर देते हैं, रामचंदर राजवारा गरोर के बुरे रोड को कई फैन्स ने सरहा, लेकिन उनने स्टाइल वाले खतरनाग लोग को सपोर्ट नहीं किया, संद्यदत के चाप्टर 2 ने पहरे लूप में दिखा चुए हैं चाप्टर 2 से संद्यदत के चीरक्टर अधीरा पहरे लूप में उन्हें एक बड़ा शेप निया गया है, कि उनकर लो वाइकिंग्स के एक चरितर से इंस्पायड है के जीर चाप्टर 1 साल 2018 में रिलीज हुई थी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में 250 करोर रुपे की कमाई करी थी ऐसा करने वाली वह पहली कंड़ फिल्म थी ऐसी के साथ के जीर चाप्टर 1 चौती सब्स जादा कमाई टरने वाली हिंदी डब फिल्म थी बनी है इतना ही नहीं के जीर पाकिस्तान में रिलीज होने वाली पहली कंड़ फिल्म थी इस फिल्म के चाप्टर 2 का टीजर आखिर का रिलीज हो चुका है और साथी सा इसको देखने के बाद फैंस के पीर उत्सा और भी जादा बढ़ हाला कि फिल्म की रिलीज जेट का एलान अभी भी नहीं किया गया है तो आप लोग बढ़ाए कि केजी एफ का स्धीक बल आप किसनी बेसापरी से इंतजार कर रहे हैं आप लोग अपने कमेंट समाए साथ जरूशे करें विजय देवरा कोंडा दिखेंगे केजी एफ 2 के एक क्यामियो में किस विदेशी क्रिकेटर को है केजी एफ 2 का इंतजार इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे उस वीडियो में तो लास्ट सक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवान स्वागत है आपका बॉलीक्राथ स्टूडियोस में यश के मुक्य भूमिका वाली केजी एफ एक लोगप्रिय फ्रेंचाइज ही बन गई है और स्रीज की दूसरी किस रिलीज होने के लिए तयार है फिल्म के रिलीज या प्रमोशन के पहले विजय देवरा कोंडा ने कहा कि हम निर्देशक प पारे में उनसे पूछा गया कि विजय देवरा कोंडा यश ते चोरी करना पसंद करेंगे तो अभिनेता ने के जीएफ के निर्देशक प्रशान निलका उनलेक किया उन्होंने मजाफ में कहा कि मैं उनके साथ के जीएफ 3 गुपतियोज ना बना सकता हूँ के जीएफ 2 के मेकर्स फिल्म का नया पोस्टर और लुक जारी कर रहे हैं इस बार फिल्म में संजय दद भी यह हैं भूमिका में नजर आने वाले हैं यश ने डियर कॉमरेड के लिए विजय देवरा कोंडा के दोरे का समर्थन किया था जो तब हुआ था जब उनके बीच क परिष्टा सारवजनिक हो गया था विजय जल्द ही फिल्म वर्ल्ड फीमस लवर्स में नजर आने वारे थे उन्होंने कुबूल किया कि उन्हें यश के के जीएफ ने उनके होश उड़ा दिये थे और ऐसा हो सकता है कि अपना सपोर्ट दिखाने के लिए विजय एक गेस् दिवाने हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि आस्ट्रेलियन क्रिकेटर डेविड वर्नर भी इस फिल्म के दिवाने हैं डेविड ने हाली में अपने इंस्ट्रिग्राम अकाउंट पर एक फेस्पॉर्क वीडियो शेर किया था जिसमें डेविड का चेहरा यश के चेहरे पर फिट किया गया है वीडियो में वो सीन दिखाया गया है जिसमें यश पुलिस टेशन पर मशीन गन से हमला करने के बाद गर्मी से लाल हो चुकी बंदू की बैरल से अपने सिग्रिट जराता है ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर शेर किया जा रहा है वीडियो के क्य में लोगों ने धेरो कॉमेंट भी किया है प्रशाद निल के अनुसार के जीएफ चाप्टे टू एक छोटी लेकिन अतिदिक प्रभाव शाली फ्रेंचाइजी के अंत को चनहित करेगी आगामी फिल्म रॉकी भाई के किरदार को अपने दुश्मन का सामना करते हुए देखे अब जिस फिल्म के लिए विजय और डेविड वार्नर जैसे फेमस लोग एक्साइटेड है उस फिल्म का सूपर हिट होना तो बनता है आप सभी कितने उत्साहित है के लिए हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं फिलान इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही मुझे क्यारिय पढ़नावत्स को दीजिए जाजत अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्या KGF2 में हमें एक बार फिर से अरचना जोईस के कुछ सीन्स देखने को मिल सकते हैं और क्या KGF2 की टकर हो सकती है इस फेमस बॉलेवुड आक्टर की मुवी से इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्ट तक बने रहे हमारे स एलो एवरिवन स्वागत है आपका बॉलीगराथ स्टूडियोज में जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बॉलवुड के सुल्तान तो सल्मान खान है पर क्या आप जानते हैं कि टॉलवुड का भी एक सुल्तान हमारे बीच आ चुका है और वो कोई और नहीं बलकि यश है और ऐ ऐसा हम इसी लिए कह रहे हैं क्योंकि उनकी एक मूवी जिसने उनके करियर को काफी बड़ी उडान दे दी है और साथ ही उनका स्टार्डम ना सिर्फ टॉलवुड में बढ़ा है बलकि अब तो उनको बॉलवुड से भी काफी ओफर्स आने लगे हैं और अगर बात की जाए के जीएफ की तो दोस्तों मैं आपको बता दू के जीएफ ना सरफ टॉलवुड इंडस्ट्री में ना सरफ बॉलवुड इंडस्ट्री में बलकि पूरे इंडिया में काफी जादा पॉपुलर हुई थी और इसी वज़े से के जीएफ 2 के लिए भी तमाम इंडियंथ देखने का मौका भी मिलने वाला है जी हाँ जल्द ही बड़े पड़े पर KGF 2 रिलीज होने वाली है जो फैन्स को काफी जादा एक्साइट कर रही है पर क्या आप जानते हैं कि इस मूवी में हमें यश की ओन स्क्रीन मा यानि की अर्चना जोईस एक बाद फिर देखने को मि हमें देखने को मिल सकता है टॉलवुड इंडास्ट्री में अर्चना के काफी फैन्स है और निश्यत तोर पर ये उनके लिए भी एक ट्रीट साबित होने वाली है साथी साथ जो इस फिल्म में फीमेल लीड के तोर पर नजराने वाली है यानि कि श्रीनधी शेड़ी उन्ह उन्होंने अपने इस कारेक्टर के लिए काफी मेहनत भी की है अगर हम बात करें कि आखर ऐसा क्यूं कहा जा रहा है कि अगले साल इस मूवी के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती आने वाली है दरसल मैं आपको बता दू ऐसा कहा जा रहा है कि केजी एफ टू से भिड़न इस साथ दबंग फोर को भी रिलीस किया जा सकता है और ये एक बहुत ही बड़ा मेगा बॉक्स ओफिस क्लाश होने वाला है निश्यत तोर पर सलमान खान के तमाम फैंस तो यही चाहेंगे कि दबंग फोर सक्सेस्फुल हो तो वहीं दूसरी तरफ के जी एफ टू के तमाम जो लंबे अर्से से इस मूवी के रिलीस डेट का इंतिजार कर रहे हैं वो अपनी जीत जान से कोशिश लगा देंगे कि के जी एफ टू ब्लॉक बस्टर बन जाए अब देखना ये दिलचस्प होगा कि बॉक्स ओफिस की इस जंग में आखिर जीत किसे हासल होती है चलिए के जी एफ टू में आएगा लव एंगल आखिर क्यों पसंद नहीं आया फैन्स को के जी एफ का एक्शन सीक्वेंस के जी एफ टू में क्या है राज शक्ती शिला का हरो इन वेलकम मैं हूँ आपकी होस्ट प्रियांका और स्वागत करती हूँ आपका बॉलीग्राइड स्ट बने रहें अपने एकसाइटमेंट लेवल को और भी जादा हाई करने के लिए के फैंस उसकी हर अपडेट पर पैनी नजर बनाए हुए हैं इसी में आगे बढ़ते हुए फैंस फिल्म के कई सारे फैक्स को उठा रहे हैं और फिल्म के फ्लो और कंक्लूशन को खोजने के ल एक वॉइलिंट क्लैश को देखने के लिए भी फैंस काफी जादा क्रेजी हो रहे हैं के जिएफ वन को देख चुके फैंस इस फिल्म की कहानी को काफी दिल से याद करते होंगे जब के जिएफ 2 को सोचते होंगे फिल्म के पहले कुछ मिंटों में KGF की कहानी को याद करते हुए फिल्म के कैरेक्टर आनंद ने बातो ही बातों में 24 by News की चीफ एडिटर मालविका अविनाश को शक्ती शिला के बारे में हिंट दिया था और फिर वहीं बातचीत के बाद दीपा ने किसी भी हाल में शक्ती शिला को खोजने का आदेश दिया और उस जगह की लोकेशन को ट्रेस करने के लिए एक रिपोर्टर को भी अपॉइंट किया लेकिन माना जा रहा है कि KGF चाप्टर 2 में उस रिपोर्टर को पुलिस के हिरा आसत में दिखाया जाएगा क्योंकि रॉकी और KGF की सच्चाई जानने के बाद उस रिपोर्टर की नियत भी बदमाशों वाली हो जाती है और फिर पुलिस उस बदमाश को पकड़ लेगी फिर जल्दी दीपा का नाम भी जेल जाने वाली सूची में शामिल हो जाएगा ज शक्ति शिला की खोज को काफी दिल्चस्प तरीके से दिखाया जाएगा वही कुछ फैंस का मानना है कि KGF चैप्टर वन में लव एंगल या फिर रोमैंस के ना होनी की वजह से ये कुछ जादा ही यानि कि ओवर एक्शन लग रहा था वही कुछ फैंस का कहना है कि उन्हे के KGF के एक्शन सीक्वेंस बिलकुल भी पसंद नहीं आए जैसे एक व्यक्ति 20 लोगों को मार देता है फैंस चाहते हैं कि अब बॉलेवड को भी एक्शन के मामलों में ग्रोब कर लेना चाहिए तो अब पूरे पूरे चांसे हैं कि इस फिल्म में एक लव एंगल को भी द दिखाए जाती हैं रॉकी भाई की या फिर फिल्म के किसी अन्य किरदार की वैसे आप यश को कौन से किरदार में देखना जादा पसंद करेंगे एक रोमेंटिक अंदाज में या फिर एक अग्रसिव लुक में आप अपने व्यूस हमारे साथ कमेंट सेक्शन पर जरूर श जाल दोस्तों बॉलिवर की कई सुपोस्टर अब फिल्मों के इंतजार में बैठेगी ये कव रिलीस हो इसमें KJF Chapter 2 भी है जनके सितारे चाहते हैं फिल्स से जल्द रूरी सो फैंस भी इंतजार करें लेकिन COVID ने सब कुछ खराब करके रखा है आपको बदादे संजेद द अब काफी जादा खुखा नजर आ रहे हैं और बहुत ही बहतरी नूंका लुक इससे पहले भी उनका पोस्टर रिलीस किया गया जिसमें कि वो काफी जादा स्टनिंग लग रहे थे और फैंस की बेता भी और भी जादा बढ़ गई थी इस सिम के लिए अब जो पोस्टर सा फैंस ने कॉमेंच करते हुए कहा यही है सबसे बड़ा खला है आपको बता दे इस फिल्म के प्रेडूसर विजय की रांदूर ने कहा कि यह जल ही रिलीस करने का प्लान है वही इसका निर्देशन प्रिशाद बील ने किया है डिरेक्टर ने संजदत का लोग ट्वीट करत कर दिया गया था यश के बौदे के मौके पर जिसमें सोशल मीडिया पर धमाल मचा दिया था अब तब बहुत सारे व्यूज इस चीजर को मिल चुके है और इस फिल्म का ज़़ार हो रहा है पहले कहा गया कि तेज़ जुलाई को इसे रिलीस किया जाना था लेकिन फिर कोव यह तो तेह है क्योंकि यह ने क्लिया कर दिया है कि इसे बड़े पड़े के साफ से बनाया गया है और उसी एक्स्पीरियन के साफ से हम इसे और नहीं रिलीस करेंगे वह बहुत कुछ खास होने वाला है यह और अधीरा का जो फाइटिंग सीपोइंस है वह पावर क्योंकि इसमें यह शर्टली सीम करते हुए और खतरनाग स्टन्ट होंगे तो दोस्व आप कितना वेट कर रहे है इस फिल्म का संजु बाबा का यह नया लोग आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरू बताईएगा और इसी जरा के दूसरे अप्डेश के स्वागत आपका बॉलेगराद स्टूडियोज में जा हम देते हैं बॉलेगर उससे जड़ी सभी लेटिस्ट और दिल्चप्स खबरे और आज हम बात करें हैं फिल्म के जिफ तू की मेरे आनी शूती के सार्ट के सार्ट के सिरीज की पहली फिल्म है इस फिल्म के बाद के के जिफ चाप्टर 2 को रिलीस किया जाएगा फिल्म में यश को रॉकी के रूप में मुख्य भुमिका में दिखाया गया है जबकि राम चंद्र राजू गरुड के रोल में है अनंतनाक फिल्म का निरेशन करते हैं जबकि श्रीणी श्रटी वशिष्ट एन सिम्हा इस डेट की जानकारी देते हुए लिखा अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि तारीख तै हो गई है 1960 के दौर में सेट ये पीरोड फिल्म थी जिसमें कोलार गोल्ड फील्स को लेकर सर्क्रिये माफिया की कहानी दिखाई गई थी फिल्म तेलकू तमिल मल्यालम और हिंदी भाशाओं में डब करके भी रूलीज की गई थी दूसरा भाग अब इन शारों भाशाओं में रूलीज किया जाएगा इस फिल्म ने यश्कूतर भारत में खूब लोग प्रिता दलवाई थी केजियेफ चाप्टर टू को रिलीज होने क्या सभी को बेसमरी सिंतजार है हम सभी केजियेफ चाप्टर वन दुआरा बनाए गए रिकॉर्ड के बारे में तो जानते ही है और हमें लगता है कि आगभी फ़िम केजिफ चाप्टर 2 भी एक नया मानदण स्थाप्ट करेगी केजिफ चाप्टर 2 सबसे प्रोदिक्षित फ़िमों में से एक है अब खबर है कि यूट्यूब पर जारी केजिफ चाप्टर 2 के टीजर ने एक नए रिकॉर्ड बनाया है केजिफ चाप्टर 2 का टीजर दुनिया में सबसे ज़्यादा देखा और पसंद किया जाने वाला टीजर है टीजर में एक नेता के रूप में रवीना टंटन को देखा जा सकता है वहीं संजयदत अधीरा के लुग में नजर आ रहे हैं होमबल फिर्म्स ने इस टीजर को रिलीज किया है और टीजर को जारी करते उन्होंने कहा कि एक्सेल इंटेटेइन्मिंट और एए फिल्म के साल सिनेमा गरों में मेगा महात्वा कांची के जेफ साप्ट टू को हिंदी में प्रसुत करते हुए बेहत खुशी मैसूस हो रहे है इस विल्म में संजयदत ये श्रवीना टंटन श्रींजी शेक्टी प्रकाश राज के साथ कई और कलाकार नजर आने वाले है कन्नट तूपस्टार यश की बात करें तो वो स्टाइल में खड़े होकर गाड़िया उराते नजर आने वाले है टीजर में रोकी की मा और उसका बच्पन दिखाया गया है कैसे रौकी की मा ने उसे पाला फिर बड़े होने का दोर और फिर मा से किया वादा दिखाया गया है इस वादी को रौकी फिल्म में पूरा करेगा जिस हिसाब से फिल्म के टीजर से लिकर फोस्त लुक्स को दर्शकों का प्यार मिल रहा है KJF 2 के रूलीज होने पर बॉलिवट के कौन कौन सा रिकॉर्ड तूटेंगे ये तो वक्त ही बताएगा अब तो बस इंतजार है इस फुन के रूलीज होने का हमें भी और दुनिया भर में इस फुन के करोडो फैन्स को भी तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना मलकूल ना भूरे क्योंकि हम फिर आजिर होंगे आपके मन पसंदीता से तारों से जुड़ी हुई एक बहुत इंट्रेस्टिंग और चटपटी केजव फ्रंचाइजी इतना बड़ा नाम है कि आज हर कोई केजव चैप्टी 2 का बेस सब्री से इंकसार कर रहा है इस स्विन को इतना ब्लॉकपस्टर किसमें बनाया ओविसली इसके हीरो यश उफ रॉकी भाई ने तो यहां हम यश को एक लगी मैन कह सते हैं क्योंकि साउट इंडियन हीरोज में से बस कुछी ऐसे किने चुने हीरोज है जो कि लोग देखना पसंद करते हैं या जानते हैं जैसी की प्रवास, अलो अरजन महेश बाबू और यश के किसमत तो केजव से ही चलोग दे यह कहना तो बिल्कुल भी कलग नहीं होगा लेकिन सवाल यह भी है अगर यश केजव चैप्टर 2 नहीं करते या फिर केजव चैप्टर 1 में ही नहीं आती तो क्या होता वेल, होता यह कि हमें एक नया सुपरस्टार बिल्कुल भी नहीं दिला होता आप तर केजिएफ रिलीस तो होती लेकिन हाइलाइट नहीं होती इसके पीछे एक और बड़ी वज़ा है जो शायद आप लोगों को ना बता हो धरसल सुपरस्टार यश ने किराटिका 2 के पर्डूसर को 13 करोर रुपे वापिस दें है क्यों? क्योंकि यश ने किराटिका 2 शुरू किया था और लगभग 20 दिन की शूटिंग भी हुई थी लेकिन इस फिल्म में देरी होने लगी जबकि केजिएफ 2 के निर्माता उन्हें बिना देरी के केजिएफ चैप्टे 2 को पूरा करने पर जोर दिया यश जल से जल केजिफ चैप्टे 2 को पूरा करना चाहते थे और 2020 में के राटिका 2 को फिर से शुरू ही करना चाहते थे हाला कि इसकी सारी ओजना COVID-19 की लहरों में बह गई क्योंकि जैना ने बुखत लंबा इंतजार किया है इसलिए यश ने ब्यांस के साथ वापिस करने का फैसला किया जो कि 13 करोर रुपे था हाला कि प्रड्यूसर ने यश को राशी वापिस ना करने को कहा लेकिन यश नहीं चाहते थे कि फिल्म चीम किसी भी तरीके का नुक्सान पुझे ले फिर ये भी क्लियर नहीं है कि क्या यश प्रजेक्ट से बाहर दो गए हैं या नहीं तिलहाल तो देश में दो ही वेब्स चड़ रही है वर्स्ट कोरोना वेब और तूसरा केजिफ 2 का वेब जैसा कि केजिफ चाप्टर वन में पत्रकार आनंद इंगलंगी द्वारा कहा गया है इतिहास हमें बताता है शक्तिशाली लोग शक्तिशाली स्थानों से आते हैं जिसे केजिफ चाप्टर टू टीजर में डिस्ट्रोई कर गया था बोला गया था कि इतिहास गलत है, शक्तिशाली लोग शक्तिशाली स्थानों को बनाते हैं। High Optin Action Series की ये पंचलाइनों ने सोचल मीडिया पर बहुत ही बहस छेड़ी है, बहस की आग लगा दी है। माना जा रहा है कि इस टीजर का स्केटमेंट ओडियान भफ्त काने के लिए सिमाल किया जा रहा है। Well, इस फिल्म को लेकर कई सारे fan theories भी सामने आ रहे ही और सबके सच होने के equal chances हैं। आपको इस पर क्या कहना है हमारे साथ शेर कीजेए। अब को अगर ये वीडियो पसंदा आई है तो इसे लाइक और शेर भी किजे और बॉलीक्राइट स्टूडियोज को ज़दी से सब्सक्राइब कर लीजे। क्या आप जानते है कि KGF के सूपर स्टार का असली नाम क्या है और क्यू उन्हें उस नाम से नहीं बुलाया जाता। और क्या KGF 2 के जीले को लेकर विजय खिन गंदूर को भी काफी क्लाश जहेलना पर रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो जो बेस्ट है अपकोमिं आक्शन थ्रिलो फिल्म जो की है KGF 2 दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं उस एक्टर की जिन्होंने प्रभास के बाद वॉल्यूज में अपना नाम इस तरह से कायम कर दिया है जो की कोई और एक्टर रिप्लेंस नहीं कर बायेगा। हाँ तो आज हम बात कर रहे हैं साउट्विल मिंदास्टू के अक्शन स्टार यश और उनकी आने वाली फिल्म KGF 2 के बारे में कि यहीं लग रहा है कि यह मूवी 2022 के सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी होने वाली है पर क्या आप दियाश के पास्नल लाइफ से जुरे कि इंट्रेस्टिंग जानते हैं कि उनका असली नाम नवीन कुमार गावरा है और एक इंटरव्यू में ऐसा हुआ कि उन्होंने अपने रियल नेम को दे कर एक बहुती बड़ा स्टेट्मिन दी दे दिया तो ऐसा हुआ कि इंटरव्यू के दौरान किसी ने जब यश को अपने रियल नेम से बुलाया तो वो खुश नहीं हुए बलकि उन्होंने कहा कि काफी लंबे समय के बाद उनका असली नाम सुनकर वो काफी हैरान हुए और उन्होंने ये कहा कि वो सिर्फ यश के नाम से फेमस है और इसी नाम को अपना लखी चाम मानते है तो इसलिए अब उनको कोई नविन कुमार गावरा से बुलाए तो उन्हें ये बिल्कुल पसद नहीं आता अगर हम बात करें कि ऐसा खबर क्यों आ रहा है कि जिस फैन्स ने KGF को सूपर हिट बनाया वही आज इसकी सीक्विल को लेकर हंगामा कर रहे हैं तो बात कुछ ऐसी है कि KGF 2 को 2020 में ही रिलीज करना था लेकिन COVID के वज़र से इसका दीले हो गया और हमें लगा कि अगली साल तो शायर KGF 2 हो में देखने को मिलेगी पर वो भी नहीं पॉसिबल हुआ और इसी जीले की वज़र से फैन्स काफी नाराज है मेकर से और विजय किरकंदूर को भी काफी घुसा जेलना पर रहा है सोशल मीडिया पर इसी वज़र से पर अब मेक अगर कहां से शुरू होगी KGF 2 की कहानी कहां होगी रौकी और अधीरा की टक्कर कैसे लिया जान इब्राहम ने KGF 2 का साहर अपनी फिल्म चलाने के लिए नमस्कार दोस्तों सुआगे आप सभी का एक बार फिर से बॉलिग्राद स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी बॉलिग्राद स्टूरियोज जहां हम आपको देते हैं सभी लेटिस्ट और दिल्चस्ट खबरे और आज हम बात कर रहे हैं फिर्म KGF 2 की KGF 2 वैसे तो कर्नर भाशा के फिर्म है मगर इसे हिंदी दर्शकों के बीच भी खासी लोग प्रियता मिली है दोस्तों फिर्म का निर्देशन प्रशान नील ने किया है और पहली फिर्म की काम्यावी ने दूसरे भाग के इंतिजार को और बढ़ा दिया है फिर्म का टीजर आज जनवरी को यश के जनम दिन पर रिलीस किया गया था और KGF 2 का क्लाइमिक्स दिसेंबर में शूट किया गया था क्लाइमिक्स में नायक रॉकी यानि की यश और खलनाय कदीर यानि की संजे के बीच जबरदस्ट आक्शन के साथ लड़ाई और जान लेवर स्प्रंट के गए थे दोस्तों 1968 के दौर में ये से की ये पीरियट फिर्म थी जिसमें कलाइम गोल्ड फिल्ड्स को लेकर सक्रिय माफिय की कहानी दिखाई गई थी फिल्म तेलबू तमिल मलियारम और हिंदी भाषाओं में भी इन रिलीस की गई थी और दोस्तों इस फिल्म नहीं अश्क उत्तर भारत में खूब लोग प्रिता दिलवाई थी केजिव टू के मेकर स्नेक शर्ट रखी थी केजिव चाप्टर वी क्यानी के लिए कि सिन्मा गरों को ईड के सब्ताहंत के दरान सात्तमेव जैनिव जैनिंग करने होगी जान अबराहम अभेिन थी साल की ईड वीकेंड को रिलीस होने वाली थी तर उमीद की जा रही थी कि सिनेमा घरों में सत्मेव जैते टू के लिए कम दिल्चस्प दिखाए जाए जाएगी और इसलिए जॉन अबराहम ने केजिफ टू का सहारा लिया है अपनी फिर्म के बिजनिस को बढ़ाने के लिए दोस्तों सुनने में ऐसा आया है कि केजिफ च चाप्टर 2 के टीजर में भी दे चुके हैं और टीजर में हमने लिखा देखा था कि वादा पूरा किया जाएगा इस साल की शुरवात में साथ जनवरी को रिलीज हुए केजिफ चाप्टर 2 के टीजर ने अब तक 175.59 मिलिए व्यूज यूर्यू पर कमाए हैं और दोस्तों 8 मिलिएं से जादा लाइक्स मिले हैं आप दोस्तों इतनी बड़ी स्थंख है कि साथ के एजिफ टू कई हॉलिवट फिल्मों से आगए है जो अतीत में ब्लॉक बस्टर बन गई थी अब के रिलीस होने पर बॉलिवट के कौन से कौन से रिकॉर्ड टूटेंगे ये तो अब इसी के साथ मैं अनुश्कतिया की लेती हूँ आपसे इजासत हम फिर हासिर होंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक बने रही हमारे साथ और देखते रहे हैं बॉलिग्राथ स्टूडियोज हमारी आज के राइटर है सान्या तो क्या मान लिया है कि एजी अफ चाप्टे टू के डारेक्टर ने ये मूवी है आंटी फेमिनिस्ट क्या के जी अफ चाप्टे टू में फीमेल लीडिंग कारेक्टर्स होंगी कम इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में के लास तक बने रहे हमारे साथ हेलो एब्रिवान स्वागत है आपका बॉलिग्राफ स्ट्यूडियो में दोस्तों आज कल की फिल्म एंटिटेन्मेंट के लिए नहीं बल्कि लोगों को एजुकेट करने के लिए बनती है इन फिल्मों में हर चीज को बहुती जादा सोच समझ कर डाला जात है ताकि लोग इनसे कुछ इंफरमेटिव और एसेंशियल सीख सके अब आज आते हैं फिल्मों में यूज होने वाले एक बहुती इंपॉर्टेंट एलिमेंट की ओर जो है फेमिनिजम हाँ सही सुना आपने फेमिनिजम फिल्मों की दुनिया में इस वर्ड का बहुती बड योगदान रहा है और लोग आज कल इस वर्ड के अधर पूर इस्तमाल करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं तो आज हम आपको इस वर्ड फेमिनिजम के अंदर इस सदी की सबसे पावरफुल फिल्म के जीएफ चाप्टर टू के आनलाइसिस के बारे में आपको बताएंगे के जीएफ चाप्टर टू को डारेक्ट कर रहे हैं प्रशान निल इनकी स्टार कास्ट में सूपर स्टार यश रवीना टंडन संजयदत श्रीनिदी शेटी और भी कई कलाकार मौजूद होंगे और केजी अफ चाप्टर टू मुवी सच में कहीं न कहीं वोमिन को नेक्स स्ट्रॉंग और इंडिपेंडेंट कारेक्टर शो करती हैं KGF chapter 2 भले ही एक male gangster के round लिखी गई है पर इसमें ये fact ignore नहीं किया जा सकता कि इस movie में एक woman का as a strong character पेश किया गया है बच्चे के बच्पन में उसकी मा की क्या भूमिका होती है इस movie में बखु भी दिखाया गया है एक बच्चा उस मा के लिए दिये गए motivation और courage के चलते दुनिया जीतने के लिए सब कुछ करने की तयार रहता है और यहां इस movie के director ने एक औरत को एक पिता के बराबर दिखाया है जहां एक औरत ने पूरी मेहनत करके अपनी ओलाद को पाला पोसा उसे बड़ा किया उसमें अच्छी qualities डाले और आज उस ओलाद का नाम है ट्रॉकी भाई दोस्तो इस बात में कोई शक नहीं है कि KGF chapter 1 हो या फिर chapter 2 रॉकी की मा का किरदार बेहदी strong दिखाया गया है जो सीधे सीधे women empowerment का प्रतीक है इस बार KGF chapter 2 की बात करे तो female politics and power को भी बहुती जादा खुबसूरत तरीके से दिखाया जाएगा इस बार मुवी में रामिका स्तेन जो की भारत की प्रधान मंत्री बनी है उनका रोल कर रही है रवीना टंडन मुवी के ट्रेलर में ही उनके power को शो कर दिया जाता है दोस्तों कुछी दिनों पहले KGF chapter 2 का teaser भी रिलीज हुआ था जिसमें रवीना टंडन के character को बेहत powerful दिखाया गया है और audience को ये character काफी पसंद दिया रहा है इस मुवी की main lead actress श्रीनिदी शेटी जो की मुवी में रीना का रोल कर रही है उन्हें पहले पार्ट में एक independent लड़की की तरफ शो किया गया था और इस बार भी उनका character कुछ वैसा ही होने वाला है KGF chapter 2 indeed women and men के बीच में जो ये जो power, respect, pace and social difference की दिवार है उसे गिराता हुआ दिखेगा फिलाल तो इस film के release के लिए भारत की तमाम audience लंबेर से से इंतिजार कर रही है आप कितने जादा excited है KGF chapter 2 के लिए हमें नीचे comment करके जरूर बताए फिलाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही मुझे आनिया पढ़ना वक्त को दीजिए इजाज़त अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब करना ना पूराए झाल